आपसे बात करनी है।
मेरे पास टाइम नहीं है Sanem, वैसे भी हमारे पास और भी बहुत से प्रॉब्लम्स हैं, हम बाद में बात करते हैं। ओके?
आप मुझे बेवकूफ नहीं बना सकते। मैं जानती हूँ कि आप क्या कर रहे हैं।
मैं क्या कर रहा हूँ Sanem? हाँ, कौन से सपने देख रही हो तुम?
आप इस एजेंसी का हिस्सा है। आप मिस्टर फाबरी और मिस आइलिन के साथ मिलकर मिस्टर जान के साथ एक गंदा खेल खेल रहे हैं। मैं जितना सोचती थी आप तो उससे भी घटिया निकले मिस्टर एमरे।
<laughs> लगता है तुम ये नहीं जानती कि ये सब कुछ तुम्हारे और फाबरी के अग्रीमेंट की वजह से हुआ है।
हाँ, मानती हूँ कि ये मेरी गलती है, लेकिन आप तो उनके भाई हैं ना। वो आप पर भरोसा करना चाहते हैं, लेकिन उन्हें नहीं पता कि आप इतने गिरे हुए इंसान हैं।
<laughs> ठीक है, चलो मान लेते कि मैंने गंदी ट्रिक की है या मैं उस चीज का हिस्सा बना हूं। अगर तुम्हें इतनी ही परवाह है तो एक डील करोगी? मैं आइलिन को कुछ भी करने नहीं दूंगा, लेकिन बदले में तुम्हें कंपनी छोड़नी पड़ेगी।
क्यों? किस वजह से?
अगर जान तुम्हारे लिए इतना ही इंपॉर्टेंट है तो उसकी भलाई के लिए तुम्हें ये कंपनी छोड़नी पड़ेगी। मैं आइलिन को पक्का संभाल लूंगा और अपने शेयर्स वापस ले लूंगा। तो क्या कहती हो, अग्रीमेंट मंजूर है कि नहीं?
जान,
मिस्टर जान, आप यहाँ हैं? मुझे आपसे कुछ जरूरी बात करनी है।
अर्जेंट है क्या?
हाँ, बहुत अर्जेंट है।
ठीक है, तो मैं समझ गया क्या बात है। मैं अभी आ रहा हूँ, तुम जाओ, मैं आ रहा हूँ।
जान, प्रिंटिंग हाउस आपके अप्रूवल का इंतजार कर रहे हैं, आप चेक कर लो एक बार।
मुझे दो, मैं देखता हूँ। ध्यान से देखना पड़ेगा इसे।
तो क्या इरादा है तुम्हारा? मैं यहाँ जान के साथ रुकने वाला हूं,
आखिर करना क्या चाहते हैं आप?
तुम मत जाओ, मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है। वैसे ही तुम्हें और मुझे इस हकीकत के बारे में पता है और हमारे अलावा आइलिन जानती है। अगर तुम कंपनी नहीं छोड़ोगी तो मैं मजबूर हो जाऊंगा।
मैंने इसीलिए रिजेक्ट किया है क्योंकि मैं उनसे सच्चा प्यार करती हूँ।
<laughs> तुम मेरे भाई के साथ, क्या बात है, पर तुम उसकी खुशी के लिए इतना भी नहीं कर सकती।
आप जानते भी हैं आप क्या कह रहे हैं?
मुझे यकीन कर पाना जरा मुश्किल हो रहा है।
What do you mean?
मैं जो भी कर रहा हूं, पर एक बात तो साफ है कि ये जो कुछ भी हो रहा है ना, इसकी जिम्मेदार सिर्फ और सिर्फ तुम हो Sanem, and I can't help you.
हाँ मुझे पता है और मैं ये सब ठीक करूंगी।
Sanem, तुम दोनों का टाइम वेस्ट कर रही हो।
मुझे क्या करना है ये मुझे आपसे जानने की जरूरत नहीं है।
मुझे अच्छे से पता है मेरा भाई और तुम एक दूसरे से प्यार करते हैं, पर तुम उसे बचाना नहीं चाहती।
ओके ओके, सुपर्ब, सब कुछ सही है।
हाँ ठीक है।
ठीक है, मैं अपना परफ्यूम देने के लिए तैयार हूँ।
पर तुमने दिया नहीं। तुम सिर्फ अपने आप में रहती हो, इसलिए तुम्हें दूसरों के एफर्ट्स कभी भी दिखाई नहीं देते हैं। सनेम, इस लड़ाई में मैं अपने भाई के साथ हूं। मैं आइलैंड को बाहर निकाल दूंगा और अपने शेयर्स वापस ले लूंगा। तुम यकीन करो या ना करो। अरे भाई, तुम्हारी बात हो गई एंजो फैब्री से?
अनफॉर्चुनेटली नहीं हो पाई बात, वो इटली चला गया। उसकी सेक्रेटरी ने भी कुछ नहीं बताया।
Don't worry भाई, मैं हूं ना तुम्हारे साथ, मैं सॉल्व कर दूंगा, सब ठीक होगा।
कैसे करोगे, वो तो भाग गया यहां से।
अगर जरूरत पड़ी तो मैं इटली भी जाऊंगा। तुम सिर्फ इस कैंपेन की तरफ ध्यान दो, बाकी मैं संभाल लूंगा।
ठीक है, क्या बात कर रहे थे तुम लोग?
मैं वो मिस्टर एमरे।
तुम अपने आप को समझती क्या हो? हाँ, आज के बाद तुम सिर्फ वही करोगी जो मैं तुमसे कहूंगी, समझ गई तुम?
Miss Aylin, miss Aylin, mister Can और मिस्टर एमरे मेरे बॉस हैं और मैं उनकी ही बात मानूंगी, आपकी बात नहीं मान सकती।
आइलिन, तुम क्या कर रही हो? क्यों आई हो यहां पर?
एमरे, मैं तुम्हारे एम्प्लॉय को ये समझा रही हूँ कि अपने सुपीरियर से किस तरह से बिहेव करते हैं, लेकिन ये कुछ समझ ही नहीं रही।
मेहरबानी करके उन्हें उनका काम मत सिखाओ, समझ गई तुम? दफा हो जाओ यहां से।
तुम मुझे यहाँ से निकाल नहीं सकते।
लीगली नहीं निकाल सकता, पर दूसरे तरीके से निकाल सकता हूं। आइलिन, तुम्हारी यहां पर कोई जरूरत नहीं है, निकल जाओ यहां से।
लेकिन एमरे, अब मैं पहले वाली आइलैंड नहीं रही, मतलब जासूसी करने वाली, चालाकी करने वाली। इस वक्त मैं एक लीगल रिप्रेजेंटेटिव हूँ मिस्टर फाबरी की, ओके? इसलिए इस कंपनी की सक्सेस एंजो फाबरी की सक्सेस है और दोनों की सक्सेस मेरी सक्सेस है।
ठीक है, हो गया तुम्हारा?
यस।
तो कहीं और जाकर रिप्रेजेंटेटिव बनकर काम करो। किसी को तुम्हारे सिग्नेचर की जरूरत पड़ेगी तो वो तुम्हें ढूंढ लेंगे। अब जाओ यहां से।
मैं खुद जा सकती हूँ एमरे, thanks. लेकिन याद रहे कि तुम सबको बहुत पछताना पड़ेगा।
तुम ठीक हो?
हाँ, thank you mister Emre.
Coffee पीना चाहोगी मेरे साथ?
हाँ ठीक है।
ये सब हो रहा है सिर्फ तुम्हारी वजह से। मैंने सुनना और माफ करना सीख लिया है।
सच कहूं तो मैं
अगर तुमने मुझे इतनी हिम्मत नहीं दी होती तो मैं एमरे की गलती भूलकर उसे एक और चांस नहीं दे पाता।
जान,
Sanem, thank you very much honestly.
Hi, क्या हो रहा है?
Hello.
कैसी हो?
कुछ नहीं, चलो कैबिन में चलते हैं।
ओके,
ओके।
मैं आपको कैसे समझाऊं?
जरा इसे देखो, ये कोई हीरो है क्या?
नहीं तो।
<laughs> काफी बेहतर तस्वीर है। कहाँ ली थी ये? जंगल की लग रही है।
मुझे भी बहुत अच्छी लगी।
क्या सच में ये कोई जंगल है क्या?
वो एक शहर का बस स्टॉप है।
क्या कहा तुमने?
मेरा मतलब है उस पर बहुत डस्ट जमा हो गई है। लाइए ना मेरे पास, मैं उसे साफ कर देती हूँ, आपके हाथ गंदे हो जाएंगे।
पेरू का है, रेन फॉरेस्ट का।
हाँ, ये वही ट्रिप है जहाँ तुम मुझे छोड़कर भाग गए थे।
बिल्कुल सही कहा।
देखकर तो लग रहा है तुम वहां पर बहुत खुश थे।
सच में बहुत खुश था। बहुत मजेदार ट्रिप थी वो।
सच में?
अनबिलीवेबल।
अजूदा एक ट्राइब है वहां पर जो गोल्ड माइनर्स के खिलाफ स्ट्रगल कर रहे थे। वो एक बहुत ही हार्डकोर सिचुएशन थी। मैंने उन्हें डिजिटल कैमरास लेकर बांट दिए। कैमरास देखकर वो काफी चौंक गए थे क्योंकि उससे पहले उन्होंने कैमरास देखे नहीं थे। ये वहां के ट्राइब के चीफ ने क्लिक किया। वो काफी इंटरेस्टिंग ट्रिप थी मेरी।
सुनकर काफी इंटरेस्टिंग लग रही है। काश मैं भी साथ में होती।
कितनी धूल है, बहुत धूल है।
प्लीज उसे मत बोलो, बड़ी मुश्किल से तो यहाँ पर रुका है। हेलो, कैसे हैं? मैं हूँ एमरे दिवित।
I am glad to meet you.
और मैं गामजी मिलकर खुशी हुई।
मिलकर खुशी हुई।
ये मेरा भाई एमरे, इस कंपनी का फाइनेंस मैनेजर भी। वो छुट्टियों पर गया था, अब वापस ज्वाइन किया इसने।
ये फाइनेंस बहुत ही थकाने वाला डिपार्टमेंट है, पर एक जन यहाँ पर सही एंजॉय करता है और वो है जान।
कैंपेन के काम में काफी प्रोग्रेस हो चुकी है, ऑलमोस्ट खत्म हो ही गया, राइट?
हाँ ऑलमोस्ट।
अच्छी बात है। मैं चाहती हूँ कि लॉन्च पार्टी लाजवाब होनी चाहिए, मतलब एकदम परफेक्ट, मजा आ जाए जिसमें।
हाँ don't worry, वो तो अच्छी ही होगी।
और हाँ, स्टार मीडिया के जो CEO है वो भी इस पार्टी में आने वाले हैं जान।
न्यूयॉर्क से?
मैक्स मैकनन, क्या बात है, वो तो मेरे आइडल है।
एग्जैक्टली।
मैं उस आदमी का बहुत बड़ा फैन हूँ। वो एक बहुत ही सक्सेसफुल फोटोग्राफर भी है, पता है?
हाँ हाँ बिल्कुल पता है, वो मेरे फादर के बहुत करीबी दोस्त हैं। मैं तुम्हें इंट्रोड्यूस करवा सकती हूँ।
क्या तुम मजाक तो नहीं कर रही?
मैं सच कह रही हूँ, तुम पार्टी में सिर्फ मेरे साथ रहना, बाकी कहीं मत जाना।
बुढ़ा आदमी आखिर भागकर कहाँ जाएगा?
चलो विजुअल्स देख लेते हैं, क्या ख्याल है?
बिल्कुल।
मुझे कुछ काम है, मैं चलता हूँ। मिलकर अच्छा लगा।
All right.
Nice to meet you too. Take care, bye.
हाँ, ये यहां से शुरू होता है।
सॉरी, मुझे जरा जाने दीजिए।
हाँ हाँ, हमें आपका नंबर मिस डेरन से मिला है, हम आपकी कास्टिंग लिस्ट ज्वाइन करना चाहते हैं। हाँ, एक है उस्मान और दूसरा है उसका दोस्त मुजफ्फर। मुजफ्फर, ये क्या कर रहे हो तुम? मैंने कुछ गलत कहा क्या? हम दोस्त हैं ना, हम तो भाई जैसे हैं, हमारी दुश्मनी होगी क्या? तुमने एजेंसी को मेरे लिए कॉल किया है। हाँ, लेकिन मैं भी इसका फायदा उठाना चाहता हूँ ना। एक्टिंग और मॉडलिंग में मुझे बचपन से बहुत इंटरेस्ट है और मुझे पूरा यकीन है कि मैं इसमें बहुत अच्छे से कर सकता हूँ। एक मिनट रुको, कब से वेट करिए, ये बात कर लो। हाँ हेलो, हाँ उसका दोस्त, हाँ उसका दोस्त मुजफ्फर, एम से शुरू होता है, M for monkey, Muzaffar, Muzaffar, F F F E R. Experience तो बहुत है मुझे, इतना एक्सपीरियंस है कि मैं बता नहीं पाऊंगा फोन पर। उस्मान का एक्सपीरियंस, उसका तो एक्सपीरियंस बहुत। मुझे फोन दो। अरे ये क्या कर रहे हो, वो लोग तुम्हारे बारे में सवाल पूछ रहे हैं मुझसे। एक सेकंड रुको ना, बात कर रहा हूँ मैं। हाँ सुनिए सुनिए, उस्मान जो है वो बहुत ही एक्सपीरियंस्ड एक्टर है, उसके बारे में आपने सुना नहीं, ऐसा कैसे हो सकता है? वो फ्रेश एक्टर नहीं है, उसने सॉफ्ट ड्रिंक की एड 2 बार की है। हाँ, और मैं अपने बारे में बता दूं कि मैं बहुत से कैरेक्टर्स प्ले कर सकता हूँ। कोई भी कैरेक्टर मुझे दो, मैं उसमें जान डाल देता हूँ। आपको एक बार मुझे काम देना ही चाहिए। मैं इतना अच्छा मेथड एक्टर हूँ कि मैं किसी भी कैरेक्टर के अंदर बड़ी आसानी से घुस जाता हूँ। सबको छोड़िए, आपको मुझे ही सिलेक्ट करना चाहिए। मैं तो यहाँ तक भी बता दूं आपको कि मैं उस्मान से भी ज्यादा अच्छा हूँ। अरे क्या कर रहे हो, फोन दो मुझे। अरे रुको ना, बात करने दो, रुको। हाँ सही सुना, बिल्कुल सही सुना आपने। मैं उस्मान, रुको ना, मैं उस्मान का भी कैरेक्टर प्ले कर सकता हूँ, बल्कि इतना अच्छे से उस्मान प्ले कर सकता हूँ कि उसकी मम्मी भी कंफ्यूज हो जाएगी कि असली उस्मान है कौन। आप बस मुझे एक बार मौका दीजिए, फिर देखिए मेरा कमाल। बकवास बंद करो और पूछो कि वो लोग मुझसे कब मिलना चाहते हैं। टाइम मत वेस्ट करो। यार मैं उस औरत के साथ फ्रेंडली होने की कोशिश कर रहा हूँ, पहले मैं जरा उसके साथ घुल मिल जाऊँ, फिर देखना हमारा काम आसानी से हो जाएगा। अब चुपचाप खड़े रहो। हाँ बोलिए मैडम, सॉरी नेटवर्क प्रॉब्लम है। बोलिए कहाँ आना है? अच्छा फोटोज चाहिए, एक क्लोजअप और एक फुल बॉडी शॉट। अच्छा ठीक है ठीक है ठीक है, हम दोनों फोटोज भेज देंगे। क्लोज शॉट मतलब आपको कंधे के ऊपर वाला फोटो चाहिए ना, और फुल बॉडी शॉट मतलब पूरा। नहीं नहीं नहीं, पहले खिंचवा चुके हैं। अरे वो तो मैं ऐसे ही पूछ रहा था आपसे। मुजफ्फर तुम्हारी वजह से वो लोग हमें पागल समझेंगे, तुम प्लीज अपना मुंह बंद रखोगे? नहीं नहीं आपको नहीं, आपको दो दो फोटोज चाहिए ना, एक मेरी और एक उस्मान की। हम दोनों साथ में भेजेंगे फोटोज आपको, ग्रुप फोटो नहीं। हम दोनों बहुत ही हैंडसम है, मेरा मतलब वो ज्यादा हैंडसम है और मैं सिंपल। वो कॉमेडी मूवीज में होता है ना वैसा ही। हम दोनों को एक साथ लीजिए, मजा आ जाएगा। वो लॉरेल और हार्डी होते हैं ना वैसा ही। लॉरेल और हार्डी तो आपने सुना ही होगा, बहुत ही फेमस है वो तो, सब लोग ने देखा है। हाँ अच्छा ठीक है ठीक है, मैं फोटोज भेज दूंगा। मैं तो सिर्फ आपको अपने बारे में थोड़ा डिटेल में बता रहा था। चलिए ठीक है, कोई बात नहीं, आपको नहीं पसंद तो नहीं करूंगा बातें। अब मैं रखता हूँ। ओह, वो मेरी बातों से बहुत ही ज्यादा इंप्रेस हो गई। हम दोनों को काम मिल जाएगा देखना। उसने बस हम दोनों की एक एक फोटोज मांगी और काम हो जाएगा। रुको अभी खींच लेता हूँ। ये क्या मुर्दे की तरह खड़े हो, जरा स्माइल करो यार। देखो ऐसे। अरे अंदर का पूरा सामान दिख रहा है, जरा इस तरफ खड़े हो जाओ ना, फोटो में अच्छा नहीं लगेगा। देखो मैं तुम्हारी फोटो खींच रहा हूं पर मुझे तुम पर बिल्कुल भरोसा नहीं है।
मुजफ्फर बस करो अभी। क्या कह रहे हो? मैं अच्छी फोटो खींच रहा हूँ, फोटो नहीं खींचूंगा तो काम कैसे मिलेगा? सुना नहीं तुमने, एक क्लोज शॉट चाहिए और एक बॉडी शॉट चाहिए, पर मेरा चेहरा सेल्फी में ही अच्छा लगता है। <laughs> अरे उस्मान तुम तो बुरा मान गए यार। अरे तुम्हें काम मिलेगा, तुम मेरे से ज्यादा स्मार्ट दिखते हो।
जान, ये अनएडिटेड फोटो भी बहुत अच्छी हैं। मुझे नहीं पता था इतनी अच्छी फोटोज आ जाएंगी।
एग्जैक्टली।
कुछ ज्यादा ही तारीफ नहीं हो रही है मेरी?
हाँ।
ज्यादा हम्बल मत बनो, तुम ग्रेट हो।
मैं ये ठीक से रखती हूँ, वो लेने दो प्लीज। आप रहने दो।
हाँ
सॉरी, आप शुरू कीजिए ना।
बाय the way, Zidane के पास एक न्यूज़ है।
एक और न्यूज़, बाप रे। वो बहुत ही बिजी दिन है, काम बहुत है।
अच्छा, क्या बात है, बोलो।
हाँ, तो स्पोर्ट्स मैगजीन का मैनेजर मेरा दोस्त है। वो लोग हमारी एक एड को पब्लिश करने वाले हैं और एक इंटरव्यू भी लेंगे। उनकी इच्छा है कि वो एक इंटरव्यू तुम्हारे साथ भी करे, इसीलिए मैं तुमसे ये कह रही हूँ।
क्यों नहीं, श्योर हम करेंगे।
गुड। और वो लोग इस इंटरव्यू को जिम और सैलून में लेना चाहते हैं जहाँ तुम जाते हो। वहाँ पर कोई जगह है क्या जहाँ तुम?
हाँ वहाँ एक जगह है, ओपन स्पोर्ट्स अरीना है, मैं वहाँ कई बार जाता रहता हूँ, तो हम वहाँ जा सकते हैं। सनम वो हो चुका है, वो टूट जाएगा, प्लीज।
हाँ।
अच्छा जान, मैं अपने लिए एक स्पोर्ट्स सैलून देख रही हूँ।
हाँ
क्या मैं तुम्हारे साथ चल सकती हूँ जहाँ तुम जाते हो?
हाँ क्यों नहीं, ग्लैडली।
अकेले एक्सरसाइज करना बहुत ही बोर हो जाता है। क्या तुम मुझे ट्रेन करोगे प्लीज?
श्योर श्योर, मैं जरूर ट्रेन करूंगा।
ओके, अब हमें चलना चाहिए, बहुत से काम निपटाने हैं। तो
हाँ ओके।
सी you जान,
मैं
I will call you, ठीक है? चलो बाय सनेम।
बाय। आप अपनी दोस्त सैदा से बहुत करीब है ना, मतलब आप दोनों सेम स्पोर्ट्स सैलून में जाएंगे। अगर आपकी सारी दोस्त वहां चली गई तो मैं आपकी सारी दोस्तों को वहां भेज देती हूँ।
वैसे आज की मीटिंग काफी अच्छी थी।
अगर वो लड़की सनेम नहीं आती तो मीटिंग बहुत अच्छी होती।
एग्जैक्टली। आज शाम को क्या कर रही हो?
कुछ नहीं, कोई प्रोग्राम नहीं है।
कहीं डिनर करने चले?
ठीक है,
ठीक है, काम के बाद हम साथ में चलेंगे, ठीक है? बाय the way, सिर्फ तुम और मैं, ओके?
ओके।
मैं ये ले जा रहा हूँ।
<laughs> उसने मुझे सामने से इनवाइट किया डिनर के लिए।
तुम्हें पसंद नहीं आएगा? मैं बहुत दिनों से सोच रहा था डिनर के लिए।
अच्छा है।
भाई बहुत ही मजेदार है। क्या हुआ सनेम, लगता है तुम्हें पसंद नहीं आया?
सनम,
नहीं, वो मेरा दिमाग कुछ और सोचने लगा था बस, और कुछ नहीं।
कौन है वो? सब भूल जाओ ना, काम का वक्त खत्म हो गया, उनके बारे में मत सोचो अभी।
भाई मैं समझ सकता हूँ, सनेम हमारी कंपनी की बहुत अच्छे से केयर करती है, वो हमारी एक अच्छी बिजनेस फ्रेंड है।
सनम, हाँ वो ऐसी है, लेकिन ऐसा मत करो, कोई जरूरत नहीं है। हमको नॉर्मल दोस्त होना चाहिए, ये सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ओके? सिर्फ बिजनेस फ्रेंड्स होने की जरूरत नहीं है।
नॉर्मल दोस्त,
नॉर्मल मतलब नॉर्मल, जिसके साथ आप बात कर सको, साथ में हंस सको, उसके साथ मजाक कर सको, बुरा मान सको, you know, normal friends.
पर मैं कहना चाहता हूँ कि मैं बहुत बुरे दौर से गुजरा हूँ। सनेम, मैंने तुम्हारे लिए मुसीबतें खड़ी कर दी थी, मुझे माफी मांगनी है, तो क्या तुम मुझे माफ कर सकती हो प्लीज? मैंने तुम्हारा दिल बहुत दुखाया है। एक मिनट, इस फूल के साथ मैं माफी मांगता हूं।
इसकी क्या जरूरत है? आप मुझे शर्मिंदा कर रहे हैं।
नहीं, शर्मिंदा तो मैं हूं। तुमने जो किया सब कुछ मेरी वजह से ही किया। Thank you so much. तुमने मुझे माफ कर दिया ना?
I am sure तुमने माफ कर दिया होगा, बहुत हो गया ये सब, ठीक है? I am glad कि तुमने माफी मांग ली। वैसे एक बात बोलूं, इस जगह का डिजर्ट बहुत डिलिशियस है, पूछो मत, हमें तुरंत ही ऑर्डर कर लेना चाहिए। ऑलराइट,
ओके, हमने डिसाइड किया था कि हम बिजनेस की बातें नहीं करेंगे, पर मैं आज फाबरी के पास गया था और पता लगा कि वो इटली गया है।
Are you sure हो गया है?
बिल्कुल, लेकिन तुम फिक्र मत करो, मैं उसे देख लूंगा, सब सॉल्व हो जाएगा।
तुम इतना श्योरली कह रहे हो तो I am sure हो गया होगा, मुझे तुम पर यकीन है। यहाँ का लेजेंडरी डेजर्ट ले आओ प्लीज।
लैला, तुम कहीं और जाकर बैठो ना, फुटबॉल मैच शुरू होने वाली है।
ठीक है डैड।
आज के मैच बहुत जरूरी है, जो भी विनर होगा ना वो चैंपियन बन जाएगा। <laughs> देखो तो जरा मेरे शेरों।
Thanks mom. Dad, mom की टीवी सीरीज अभी खत्म नहीं हुई।
अरे इस मैच का मैं हफ्ते भर से इंतजार कर रहा हूँ, लगाओ अचानक लगाओ। अरे अगर हम जीत गए ना तो चैंपियन बन जाएंगे।
मॉम डैड ही बोल रहे हैं ना?
ऐसे कैसे हफ्ते भर से इंतजार करो ला। रिमोट दो, रिमोट दो, दो, दो।
डैड, डैड आप ये क्या कर रहे हैं?
छोड़ो रिमोट को, दो मेरे पास, दो।
डैड प्लीज छोड़िए। बहुत हुआ आप लोगों का। डैड, मॉम, आप बच्चों की तरह क्यों लड़ रहे हैं? जल्दी से सॉर्ट कीजिए।
किसकी वजह से हुआ है?
पहले वो करेगी,
आपको शांत करने के लिए मुझे जबरदस्ती करनी पड़ेगी। मेरे पास अब और कोई चारा नहीं बचा है। अब मैं क्या करूं? आप दोनों मेरी बात मान ही नहीं रहे हैं। मैं कब से आपको समझा रही हूँ।
पहले वो करेगी।
पहले वो करेगा।
हाँ, मैं सुन रही हूँ। अब आपकी ये डॉक्यूमेंट्री मुझे ही बंद करनी पड़ेगी। करिए जो करना है। मुझे ये देखना है, समझे आप? आपकी मर्जी नहीं चलेगी, अब मैं देखूंगी अपनी मर्जी से।
लैला, जाने से पहले ये बताओ सैनम कहाँ है, मुझे बता के जाओ।
वो अयान के घर पर है। आप लोगों ने मुझे बहुत गुस्सा दिलाया है। अब सनेम का टर्न है। आप ये डॉक्यूमेंट्री देखते बैठिए, मैं इसके बारे में सवाल पूछूंगी, समझे आप? आपको ये देखनी ही पड़ेगी, मुझे आपसे सवाल पूछने हैं। अगर आपने गलत जवाब दिए तो मैं ये रिमोट आपको नहीं दूंगी, समझे आप?
ये लान तो जल्दी उसे निकल जाएगा।
अच्छा हुआ तुमने चाय ऑर्डर की, जनरली ये लोग चाय सर्व नहीं करते हैं।
नहीं यार, मैं चाय के बिना नहीं रह सकता। बट ऑनेस्टली सनम के हाथ की चाय is the best. सच कह रहा हूँ। एक्सक्यूज मी गाइस, मुझे एक कॉल लेना होगा, थोड़ा इंपॉर्टेंट है। मैं कॉल आंसर करके आता हूँ। क्या कुछ प्रॉब्लम हो गई है? हेलो,
मानना पड़ेगा भाई के वीक पॉइंट्स तुम अच्छे से जानती हो।
ओह अच्छा, इन सब सब्जेक्ट में तो आपको ज्यादा एक्सपीरियंस ऐसा नहीं लगता?
सने, मैं चाय की बात कर रहा था, चाय। तुम्हें पता है कि भाई को चाय बहुत पसंद है। मैं इस वीक पॉइंट की बात कर रहा था, बाकी और कुछ नहीं।
एक बात समझ नहीं आई, आपने मुझे कंपनी छोड़ने के लिए कहा और फिर ये गुलाब भी दिया।
इतना सस्पिशियस होना ठीक नहीं है, इस सब की कोई जरूरत नहीं है।
सस्पिशियस।
बताओ किस लिए?
हाँ,
सस्पिशियस।
क्या तुम सस्पिशियस हो?
नहीं, सस्पिशियस? मैं सस्पिशियस हूँ?
हाँ, कुछ ऐसे ही उड़ते उड़ते मैंने सुना कि तुम कुछ कह रहे थे कि सस्पिशियस।
आपने ऐसा कहा?
हाँ मैंने सुना, वही कह रहे थे ना।
हाँ मैंने कहा था।
अच्छा अच्छा, अरे हाँ, वो मैं खुद के बारे में ही सस्पिशियस हूँ। एक्चुअली मैंने कुछ गलत कह दिया क्या?
कौन?
कौन?
कौन? हम क्या बात कर रहे थे? सॉरी, मैं सब भूल गई।
छोड़ो जाने दो, वैसे भी आज का दिन बहुत टायरिंग था, अब दिमाग को और मत थकाओ।
भाई मुझ पर भरोसा करने लगा है। कुछ दिनों तक खामोश रहो। पहले मुझे पूरा भरोसा गेन करने दो, उसके बाद कुछ करना। उससे पहले कोई चाल मत चलना। और हाँ, वो कॉम्पस स्पोर्ट्स की CEO जेडा, वो मेरे भाई में कुछ ज़्यादा ही इंटरेस्टेड है। हाँ हाँ, मैं वही सोच रहा हूँ। अगर हम Sanem को भाई से दूर करते हैं तो हमारा काम बहुत आसान हो जाएगा और फिर मेरे भाई को कोई रोकने वाला भी नहीं होगा। मैं तुमसे बाद में बात करता हूँ।
हाँ।
तुम अभी तक सोए नहीं?
नहीं, बस ये खत्म करके सोता हूँ।
By the way, thanks for the dinner भाई। मेरे और Sanem के बीच सुलह हो गई।
तुम थे वहां मेरे भाई और Sanem थी, तुम दोनों मेरे लिए बहुत वैल्यूएबल हो, you know.
ऐसा लगता है कि तुम Sanem को मुझसे ज्यादा इंपॉर्टेंस देते हो।
लैला ने तुम्हें एक नया इंसान बना दिया, मैं भी एक नया इंसान बना सिर्फ Sanem की वजह से। मैं बहुत ही इंट्रोवर्ट और खामोश रहता था, अपने डिसीजंस पे हमेशा अड़ा रहता था, you know.
हाँ मैं जानता हूँ।
तुम्हारा वो एक्सीडेंट एक टर्निंग पॉइंट रहा है एमरे, है ना? Thanks to Sanem, उसने मुझे दूसरे पॉइंट ऑफ व्यू से सोचना सिखाया, उसने मुझे बहुत ही ज्यादा इन्फ्लुएंस किया और यही एक वजह है कि हम वापस मिल पाए। Trust me.
और रियली उसने तुम्हें बदल दिया है, एक टॉलरेबल इंसान बना दिया है।
चीयर्स।
<laughs>
Sanem, अब मुझे सारी बातें डिटेल्स में बताओ। तो मतलब ये डिनर जान ने अरेंज किया?
हाँ, उसने मुझे डिनर पर इनवाइट किया। मैं बहुत खुश थी कि हम दोनों एक साथ होंगे, हम दोनों एक कदम आगे बढ़ जाएंगे, लेकिन वहाँ मिस्टर एमरे भी थे।
वो तुम्हारे और एमरे के बीच में सुलह करना चाहते हैं।
हाँ, अब तो उन दोनों में अच्छी बनती है ना, तो वो सोचते हैं कि सबके साथ ऐसा ही हो।
कितनी अच्छी बात है ना। अच्छा, डिनर कैसा था?
मिस्टर एमरे ने मुझसे माफी मांगी।
रियली? ओह my God, मैंने पहले ही कहा था ना Sanem, मिस्टर एमरे बहुत बदल गए हैं। तुमने भी तो देखा होगा आज की कैसे उन्होंने मिस आइलैंड को भगा दिया ऑफिस से।
हाँ वो भी है, लेकिन उनका बिहेवियर बहुत अजीब सा है। मैं बहुत कंफ्यूज हूँ, मुझे उन पर यकीन नहीं है।
Sanem, इस नेगेटिव सोच को खत्म कर दो, मैं सीरियसली कह रही हूँ। मिस्टर जान इस बात को लेकर तुमसे कभी भी नाराज हो सकते हैं। मिस्टर एमरे उनके भाई हैं। अगर तुम जान से प्यार करती हो तो उनके भाई को झेलना ही पड़ेगा तुम्हें।
I love him, I love him, I love him very much.
I love him, I love him, I love him very much. मुझे पता है किसकी बात हो रही है, मुझे पता है।
और एक बात और है, भाइयों और बहनों का रिश्ता ऐसा ही होता है। उनके बीच चाहे झगड़े हों, अलग पॉइंट ऑफ व्यू हो, या फिर चाहे कितने भी गुस्सैल हों, ये सब तो चलता रहता है, है कि नहीं? हम दोनों के बीच में भी ऐसा होता रहता है कि नहीं? पहले लड़ाइयाँ होती रहती है, फिर बाद में सॉर्ट भी हो जाती है।
पर लैला यार,
अरे मेरी जान, आ जाओ मेरे पास।
ओह मेरी बच्चियां कितनी प्यारी हैं दोनों।
और अब तुम्हारे बारे में बताओ, तुम्हारा मिस्टर एमरे के साथ क्या चल रहा है?
हाँ,
आइलिन तो अब गई।
सच कहूँ तो कुछ पता ही नहीं है।
मेरी प्यारी बहन। अब देखो, अब आइलिन तो अब चली गई है, तो तुम एक सक्सेसफुल बिजनेस वुमन बन जाओगी, तुम एक बहुत बड़ी पोस्ट पर चली जाओगी।
मुझे कुछ भी नहीं पता सनेम। मिस्टर एमरे मुझे बहुत अप्रिशिएट तो करते ही हैं। उस दिन उन्होंने मुझे अपने कैबिन में बुलाया और कहा कि लैला तुम सबसे अच्छी असिस्टेंट हो मेरी, मुझे बहुत खुशी है कि तुम मेरे साथ हो।
आंसू क्यों बहा रही हो? <clears throat> तुम ज्यादा ही बड़ा चढ़ाकर बोल रही हो। हाँ, उनके दिन बहुत बुरे चल रहे थे, शायद मिस्टर एमरे इमोशनल हो जाए।
हाँ हाँ, वो बहुत इमोशनल हो गए थे।
और मिस्टर एमरे को तो तुमसे बढ़िया असिस्टेंट मिल ही नहीं सकती, कभी भी नहीं।
हाँ, मैं अपनी तारीफ तो नहीं करना चाहती हूँ, पर उन्हें मेरा काम बहुत पसंद आया।
क्यों नहीं, तुम तारीफ के हकदार हो।
अब तो मुझे और भी मेहनत करनी पड़ेगी। मिस आइलैंड नहीं है, लेकिन एक बात तो है कि मिस्टर एमरे बहुत ही थॉटफुल इंसान है, बहुत अच्छे इंसान है वो मेरा सारा काम पसंद करते हैं।
और मिस्टर जान, वो किस किस्म के इंसान है?
बहुत ही क्वालिफाइड और समझदार इंसान है।
प्रेजेंटेबल है, बहुत ही क्वालिफाइड इंसान है और बॉस की हैसियत से तो काफी अच्छे हैं, है ना?
हाँ हाँ, और वो तुमसे प्यार भी करते हैं, एकदम एक एम्प्लॉय की तरह।
हाँ, एक एम्प्लॉय की तरह। Thank God यार, हमें इतने अच्छे बॉस मिले हैं, वरना लोगों को तो खड़ूस बॉस मिलते हैं।
हाँ बिल्कुल सही है। मैं बहुत ही ग्रेटफुल हूँ। मैं रोज इसके लिए प्रे करती हूँ, हमारे इर्द गिर्द हमेशा पॉजिटिव और अच्छे इंसान ही रहे।
ऐसा तुम्हारे साथ भी होता है क्या? मतलब मैं भी हर रात को सोचती रहती हूँ कि दोनों को, मतलब मिस्टर जान और मिस्टर एमरे को एक बहुत अच्छी सुंदर सुशील पत्नी मिले। मतलब एक एम्प्लॉय के नाते मुझे मेरे बॉस के बारे में अच्छा ही सोचना चाहिए, उनका भला होना चाहिए।
मुझे भी ऐसा ही लगता है सनेम कि दोनों की जिंदगी अच्छी रहे, उनकी वाइफ्स भी अच्छी हों, चारों एक साथ हमेशा एक घर में खुश रहें, बस और कुछ नहीं।
हाँ लैला, ये दुआ तो जरूर सच होगी, देखना दोनों को अच्छी पत्नियां मिलेंगी।
हाँ मैं भी सोचती हूँ, अब मैं भी बिल्कुल यही सोचती हूँ।
अब ना मुझे नींद आ रही है, मैं सोती हूँ अब। तुमने देखा कैसे देख नहीं पा रही थी, इसलिए एकदम कान लगा के सुन रही थी।
हाँ, वो हमारी बातें छुपकर सुन रही थी, पर हम भी स्मार्ट हैं। तुम तो बहुत ही सही हो, स्मार्ट बन गई हो।
हमें बेवकूफ समझा है। <laughs>
भाई देखो ना दरवाजे पर कौन है।
तुम देखो ना आयान।
अरे जिंदगी में कभी तो जाया करो आप।
सुनो आयान, टाइम वेस्ट मत करो और जाकर देखो कौन है।
ओ गॉड, कुछ काम भी नहीं करने देते। हाँ हाँ आ रही हूँ, दरवाजा तोड़ोगी क्या? पता नहीं कौन आ गया इस वक्त, चैन से जीने भी नहीं देते।
हेलो।
आने से पहले वक्त देखा था तुमने मुजफ्फर?
हाँ देखा था, बहुत अच्छा टाइम चल रहा है। उस्मान एक बहुत अच्छी खबर है, दिल खुश हो जाएगा तुम्हारा सुनकर, सच कह रहा हूं। मैं तो बहुत ही ज्यादा खुश हूँ। क्या खबर है मुजफ्फर? अरे यार पहले टीवी बंद करो और मेरी बात पूरे ध्यान से सुनो। मुझे एजेंसी से कॉल आया था और उन्होंने एक ऑडिशन के लिए बुलाया है। आज सुबह ही उनका फोन आया था और मैं सीधा तुम्हारे पास आ गया, मुझसे रहा नहीं गया। अच्छी खबर है भाई, मेरे लिए नहीं तुम्हारे लिए अच्छी खबर है। मैं बहुत खुश हूँ तुम्हारे लिए, तुम्हें ऑडिशन पे बुलाया है। मेरी किसी को कोई जरूरत नहीं है, वो लोगों ने तुम्हें कॉल किया था, तुम्हें बुलाया है। उस्मान उस्मान ऐसा बार बार कह रहे थे मुझे,
भाई मुबारक हो।
लेकिन मुझे तो कोई ईमेल नहीं आया। तुम्हें कैसे पता चली ये बात? मैंने दोनों के लिए एक ही एड्रेस दिया था। मैं चाहता था कि वो लोग मुझे इन्फॉर्म करें। मैंने एक चाल चली थी लेकिन वो काम नहीं आई। उन्होंने उस्मान के साथ ही काम करने की इच्छा जाहिर की है। मैंने उन्हें बेवकूफ बनाने की बहुत ट्राई किया लेकिन वो लोग बहुत ही ज्यादा होशियार हैं। वो लोग उस्मान का ही नाम लिए जा रहे थे, जैसे उस्मान कोई बहुत बड़ा सेलिब्रिटी हो।
तुम ऐसा कैसे कर सकते हो?
रुको, मेरी बात अभी खत्म नहीं हुई, जरा सुनो तो सही आयहान। अगर उस्मान ने ये ऑफर रिजेक्ट कर दिया तो मैं जाऊंगा ना उसकी जगह। मैं उसका स्टंटमैन बनने के लिए भी तैयार हूँ। मैं ऐसा काम करूंगा, ऐसे पोसेस दूंगा कि वो क्या पूरी दुनिया मेरी दीवानी हो जाएगी। बस देखते जाओ तुम।
ओ गॉड, ओ गॉड, तुम कब सुधरोगी मुजफ्फर? उन्होंने भाई को सेलेक्ट किया है, अब अपना मुंह बंद रखोगे? मैं तो बहुत खुश हूँ, इधर आइए। हाँ
कसम से ऐसी परफेक्ट फैमिली मैंने आज तक नहीं देखी। मैं इंटरप्ट नहीं करना चाहता लेकिन क्या मैं भी खड़े होकर हग कर सकता हूँ? बहुत टाइम हो गया मैंने किसी को हग नहीं किया है। प्लीज आ जाओ, आ जाओ यार। क्या बात है, क्या बात है, मैं भी गले लगूंगा।
हाँ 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 ठीक है।
हाँ, मजा आ गया, हाँ मजा आ गया, शुक्रिया। <laughs> बहुत अच्छा लग रहा है मुझे।
क्या ये स्माइल मिस आइलिन के लिए है?
सुनील, तुम इतनी लाउड कैसे हो सकती हो? हाँ, ये उसके लिए ही है। तुम कैसे?
उनका नाम तो तुम्हारी आंखों में लिखा है।
लेकिन पता है, मॉम ने सुबह कुछ भी नहीं कहा। मुझे लगता है कि हमारी बातों से वो कुछ भी नहीं समझ पाई।
नहीं नहीं, अगर वो समझ जाती तो बगैर वक्त बर्बाद किए हम पर झपट्टा मार देती।
अरे कैसे सुन रही थी, हमारी मॉम बहुत चालाक है।
हाँ, और उन्हें लगता है कि हमें कुछ समझ नहीं आता, यहाँ तक कि वो डैड की भी केयर नहीं करती।
अब उन्हें सुलह कर लेनी चाहिए, काफी देर हो चुकी है। कितना बचपना है दोनों में, मेरा तो दिमाग खराब हो जाता है।
घबराओ मत, वो दोनों बात करेंगे, दोनों एक दूसरे से बहुत प्यार करते हैं। चलो चलते हैं, चलो चलते हैं, देर हो रही है।
तुम किससे बातें कर रही हो?
क्या कर रही हो तुम? ऑफिस नहीं जाना है क्या तुमको?
हाँ रुको ना, एक छोटा सा काम है अयहान के पास।
ये क्या सने,
हेलो अयहान, क्या तुम अभी भी सो रही हो? अयहान उठी क्यों नहीं?
मैं तुम्हारा इंतजार नहीं कर सकती, मैं जा रही हूँ।
उफ अयहान यार, मेरे पास वक्त नहीं है, चलो मैं ही आती हूँ वहाँ। उफ ये बारिश भी ना, रुको मैं आती हूँ।
Laila,
Osman, good morning.
good morning. कहाँ जा रही हो तुम?
बस स्टॉप पे मैं ऑफिस जा रही हूँ।
ओ अच्छा, मैं भी जा रहा हूँ।
ओ ओस्मान, मेरे पास टिकट नहीं है, क्या तुम्हारे पास एक्स्ट्रा टिकट है तो मुझे दो ना, तुम्हें बाद में पैसे दे दूंगी। क्या है?
हाँ हाँ बिल्कुल, क्यों नहीं।
You are great, thank you so much Osman.
एक मिनट रुको, तुम मेरी टिकट रख लो, तुम्हें काम आएगी।
अरे नहीं, I can take care, तुम रख लो, मुझे नई वाली खरीद देना।
नहीं नहीं, मैं मैनेज कर लूंगा, तुम रखो रखो ना प्लीज।
ठीक है। वैसे तुम जा कहाँ रहे हो सुबह सुबह? बड़े स्मार्ट लग रहे हो।
वो बस मुझे ऑडिशन के लिए बुलाया है तो मैं वहीं जा रहा था।
क्या सच कह रहे हो? वहां से तुम्हें कॉल आ गया?
हाँ, मैं तो बहुत ज्यादा सरप्राइज हो गया था, थोड़ा एक्साइटेड भी हूँ। अब देखते हैं क्या होता है।
Unbelievable Osman, I am sure तुम बहुत सक्सेसफुल रहोगे, देख लेना ओस्मान, तुम बहुत अच्छे हो।
अरे नहीं लैला, ये तो बस यूं ही।
मुझे यकीन है ना, मैंने तुम्हें देखा है, तुम बहुत अच्छे हो, बहुत अच्छी एक्टिंग करते हो, तुम सच में बहुत स्मार्ट हो।
पता नहीं,
पर फेमस होके कहीं तुम मुझे भूल तो नहीं जाओगे? हाँ। <laughs>
काश कि मैं ये भूल सकता।
मिस्टर एम्ब्रे का कॉल है। Hello mister Emre, good morning. हाँ हाँ, मैं ऑफिस के लिए ही निकल रही हूँ। आप कहाँ पर हैं? मैं अपने घर के पास एक सी साइड पर एक बस स्टैंड पर खड़ी हूँ। हाँ हाँ, मैं बस से आ रही हूँ। हाँ बिल्कुल, साथ जा सकते हैं ना, बिल्कुल जा सकते हैं। मैं आपको देख सकती हूँ। हाँ हाँ, इस तरफ इस तरफ, आप मुझे देख सकते हैं। ओस्मान, मिस्टर एम्ब्रे यहीं से गुजर रहे थे तो मुझे भी साथ लेकर जा रहे हैं वो आज अपने साथ ऑफिस में।
ठीक है,
गुड लक, अच्छे से करना। Have a good day. <laughs> ये लो। Mister Emre, good morning.
good morning. कैसी हो तुम?
तुम्हारे पास भी कार होनी चाहिए थी, देखो कैसे लड़कियों को बिठा कर ले गया।
अपनी बकवास बंद करो, समझे तुम?
क्या कर रहे हो?
छोड़ो मुझे।
हाँ?
क्या कर रहे हो? फालतू बातें करोगे? अभी मजा दिखाता हूँ।
बात को बढ़ाना चाहते हो?
छोड़ो छोड़ो मुझे, छोड़ूंगा नहीं मैं।
बात को बढ़ाना चाहते हो तो छोड़ूंगा।
अरे छोड़ो छोड़ो चलो चलो।
अरे औकात नहीं है तेरी, नहीं छोड़ूंगा तुझे।
फालतू बातें करते हो, छोड़ूंगा नहीं मैं तुम्हें।
औकात नहीं है तेरी,
अपनी जबान पे लगाम दो।
अरे छोड़ दो, चलो चलो।
दोबारा मिलना नहीं, नहीं छोड़ूंगा।
Thank you mister Emre, अच्छा हुआ आप आ गए, वरना मुझे कितनी भरी हुई बस में आना पड़ता।
<laughs> My pleasure Laila, तुम चाहो तो मैं तुम्हें रोज लेने आ सकता हूँ।
ओह thank you so much.
अरे नहीं, कोई बात नहीं, तुम्हारी हेल्प करने में मुझे कोई परेशानी नहीं होगी।
Sanem ने बताया था कि आप लोग डिनर पर गए थे।
हाँ बिल्कुल, अच्छा सरप्राइज दिया था भाई ने। मुझे नहीं पता था कि सनेम भी वहां होगी। अगर पता होता तो तुम्हें भी इनवाइट करता। नेक्स्ट टाइम जाएंगे हम साथ में।
जान, सब कुछ ठीक है?
हाँ बहुत अच्छा। मेरी सारी चीज एक बार चेक कर रहा हूँ बस।
जान, मैं बहुत एक्साइटेड हूँ इस लॉन्च को लेकर। ये बहुत ही इम्पोर्टेंट है हमारी कंपनी के लिए, एक अच्छी अपॉर्चुनिटी है। इससे एक नया इंप्रेशन बना सकते हैं।
हाँ मुझे भी यही लगता है। हमें हर एक को इम्प्रेस करना होगा, सिर्फ कंपस स्पॉट को नहीं।
Don't worry, मैं अभी प्रेजेंटेशन पर काम कर रही हूँ। जब इसे फिनिश कर लूंगी तब फिर से चेक करेंगे।
ओके अच्छा एक बात सुनो, प्रेजेंटेशन ना तुम सनम को बनाने दो। क्या हुआ? हाँ
सनम,
क्या हुआ? मुझे लगता है तुम्हें टाइमिंग सही नहीं लगी। I am sorry, मैंने नोटिस नहीं किया।
सनम कैसे कर सकती है ये?
क्यों नहीं?
सनम बिल्कुल नहीं कर सकती। हाँ, मैं पूरी तरह से अपसेट हो गई हूँ। सनम स्पीच कैसे दे सकती है? हाँ, ये स्लोगन क्रिएट करने से बहुत ही ज्यादा अलग काम है। आपको एक्सपीरियंस होना चाहिए बोलने के लिए। हमारे लिए प्रेजेंटेशन बहुत ही इंपॉर्टेंट है जान।
Darren please calm down, calm down. Sanem ने इस प्रोजेक्ट को शुरू से मैनेज किया है, उसे इस बारे में सब कुछ पता है, इसलिए प्रेजेंटेशन उसे बनाने दो तो बेहतर रहेगा। और बात सिर्फ स्लोगन की नहीं है, सनम को सब कुछ पता है, वो काफी केपेबल है। हाँ है ना?
हाँ,
you don't worry, कुछ भी गलत नहीं होगा। ओके, कोई गड़बड़ नहीं होगी, उसे हैंडल करने दो।
आप सनम पर ट्रस्ट करते हो, सिर्फ उस पर ही ट्रस्ट करते हो, लेकिन मैं हर चीज एडवांस में चेक करूंगी और देखना आप, मैं कुछ नहीं करने वाली, मैं कुछ नहीं करूंगी। मैं अपनी कॉफी लेकर अपने केबिन में बैठ। क्या हो रहा है ये सब?
अरे बाप रे, आ गई।
देखो तो इस जगह को जैसे डंप हाउस बना रखा है। हाँ, एक बात सुन लो सब, मुझे यहाँ पर डिसिप्लिन चाहिए, मतलब हर हाल में चाहिए। ये कोई प्लेग्राउंड नहीं है, ये एक सीरियस कंपनी है। फिर आप लोग ये कहते हैं कि मैं आप पर चिल्लाती हूँ। बिल्कुल चिल्लाऊंगी, क्योंकि आपकी ये हरकतें मुझे ऐसा करने पर मजबूर करती है। आप सब पागल कर देते हो, इसलिए मुझे डिसिप्लिन चाहिए।
मिस्टर एमरे, अभी तो मैं गिरने ही वाली थी।
तुम ठीक हो?
हाँ हाँ, I am fine.
Be careful. अब चलो।
क्या अब इनका भी चक्कर है? ऐसी बातें मुझे क्यों दिखती हैं? मेरे ही सामने क्यों होती हैं ये बातें? चुपचाप अपना काम करो। लेकिन ये बातें मुझे ही क्यों दिखती हैं? घूरना बंद करो और काम करो।
तुम्हें यकीन है कि उस्मान अरेंज कर लेगा टीचर और बाकी सब?
हाँ, मैंने बताया ना कि उसने मिस्टर समेत को कॉल किया था। वो हर एक चीज करेगा जो हमें यहाँ चाहिए। अच्छा है ना, सारा काम हो जाएगा।
ऑफ कोर्स अच्छा ही होगा।
मैंने मिस्टर समेत को कॉल किया है, वो आते ही होंगे।
Thank you very much.
superb.
चलो देखते हैं क्या हो रहा है।
देखो जरा क्या बात है, हमें छोड़कर बाकी सारी औरतें एक्सरसाइज में लगी हुई हैं।
हाँ, पूरी कंट्री ओलंपिक्स में जाने के लिए तैयार हो रही है।
कसम से यार, ये लोग स्पोर्ट्स के पीछे पागल ही हैं।
कल मैंने पुशअप्स किए थे और आज मैं एब्स करने वाली हूँ।
मैं तो रेड रोल आज नहीं करूंगी। मैंने अपने ट्रेनर बर्ग को कह दिया है कि मेरे लिए कोई नया प्रोग्राम बनाए। मैंने स्ट्रिंग्स की बहुत एक्सरसाइज की है, अब कुछ और करना है।
मैं उतनी एक्सरसाइज करना चाहती हूँ कि नेचुरल दिखूं।
<laughs> अयान, सुना तुमने? उसने कहा कि उसे नेचुरल दिखना है, तो फिर यहाँ क्या कर रही है? यहाँ कोई पार्टी थोड़ी चल रही है।
अरे थोड़ा आराम से बोलो, क्या कर रही हो? <laughs>
चलो सेलिब्रेशन पार्टी को ज्वाइन करते हैं, मैं जा रही हूँ।
हाँ श्योर, वो भी एक एक्सरसाइज ही है। तुम डांस करो, उससे तुम्हारा पेट फ्लैट हो जाएगा। हाँ बिल्कुल।
ठीक है, तो बस ऐसे ही करते हैं।
<laughs>
यार बहुत एक्सरसाइज हो गई मेरी तो।
क्या?
अरे यार मेरी बॉडी दर्द कर रही है, बहुत एक्सरसाइज हो गई आज तो।
एग्जैक्टली, पता है मैंने भी बहुत वर्कआउट कर लिया था पिलाटेस के साथ, मेरी बैक में बहुत दर्द हो रहा है।
अच्छा क्यों, तुमने घर पे काम किया था क्या?
लेकिन ये सही है।
मैं तो अपने ट्रेनर समेत से कहूंगी कि मेरे लिए कोई अलग प्रोग्राम बनाए। What is this यार?
एग्जैक्टली, मैं तो कहूंगी my dear समेत, ये कैसा प्रोग्राम है, कोई नया प्रोग्राम बनाओ, हम थक जाएं ऐसा कुछ बनाओ। मुझे तो पसीना भी नहीं आता, ऐसा कहूंगी मैं।
क्या ये पॉसिबल है कि तुम एक्सरसाइज करो और तुम्हें पसीना ना आए?
हाँ। ये कौन है?
<laughs> आप हमारे ट्रेनर हैं ना मिस्टर?
जी हाँ, मैं आपका ट्रेनर समेत। क्या आप आयहान और सनेम हैं?
हाँ, मेरे भाई ने कॉल किया होगा।
हाँ, मेरी बात हुई थी ओस्मान से। मेरे साथ आइए, मैं आपको जगह और एक्सरसाइज का प्रोग्राम बताता हूँ।
मैं अपना सामान लेती हूँ।
ठीक है, मैं वेट करता हूँ।
तो मिस्टर समेत, मुझे अपने एब्डोमिनल पर ज्यादा काम करना है।
जी, पहले हम एप्लीकेशन पर काम करेंगे, उसके बाद बात करते हैं।
आजा आयहान।
हाँ आ रही हूँ।
जैसे जैसे आप स्पोर्टिंग इक्विपमेंट के साथ एक्सरसाइज करेंगी, इसके साथ ही आपको जनरल क्लीनिंग भी करनी पड़ेगी। और एक बात का ध्यान रखना है, सारे गंदे टॉवल को लॉन्ड्री में देना है। इसमें भी आप मदद करेंगी, मतलब आपको अपना काम बिल्कुल मन लगाकर करना है, इस बात का ध्यान रहे। इसके बदले में आप 1 घंटा बिल्कुल फ्री एक्सरसाइज कर सकेंगी। अगर कोई सवाल है तो पूछ लीजिए।
अच्छा, यहाँ कोई शेड्यूल होता है काम करने का?
नॉर्मली तो शेड्यूल होता है, लेकिन आप कभी भी आ सकती हैं। ये एक्सेप्शन उस्मान की वजह से।
क्या कह रहे हो?
आप चाहें तो रात में भी आकर काम शुरू कर सकती हैं।
ओह, thank you so much.
हाँ, बहुत बहुत शुक्रिया।
नो प्रॉब्लम, उस्मान को मेरी तरफ से हाय कहना। अब मुझे दूसरों को अटेंड करना है, चलता हूँ।
हाँ,
Sure, see you.
See you.
आप करिए अपना काम। <laughs> आयहान, मुझे ये जगह बिल्कुल पसंद नहीं आई।
अच्छा, तुम्हें ये जगह पसंद नहीं आई? अरे देखो तो जरा इधर।
अरे ऐसे करोगी तो सांस फूल जाएगी तुम्हारी, ऐसे नहीं, एक्सहेल करो,
हाँ, जरा सुनो,
नाक से इनहेल और मुंह से एक्सहेल करो।
उस तरफ भी नजर डाल लो। देखो, अगर कोई मुझे पैसे दे तब भी मैं ये सब ना करूं।
बकवास।
अरे सनेम कहाँ रह गई हो तुम, कहाँ हो तुम?
जे जे, तुम इतने पैनिक क्यों हो रहे हो जे जे?
हाँ बोलो। क्योंकि बहुत जल्द मिस डेरेन का सनेमार शुरू हो जाएगा।
सनेमार?
मैंने इस बात को नोटिस किया है। वो इस सनेमार में बाहर आती हैं और सनेम सनेम चिल्लाती रहती हैं।
ये कैसे हो सकता है?
4 3 2 1।
सनेम, सनेम कहाँ हो?
ओह माँ, ब्रावो,
मैंने कहा था ना।
सनेम, मैं तुम्हें बुला रही हूँ, कहाँ चली गई तुम?
ये तो जादू हो गया।
बोलिए मिस डेरेन।
मैंने सनेम का नाम लिया है जेजे। तुम सनेम हो क्या? क्या तुम सनेम की स्टंटमैन हो या उसका डुप्लीकेट?
कौन सी सनेम?
और कितनी सनेम है यहाँ पर जेजे?
बहुत हैं। कभी कभी वो क्लोज फ्रेंड है, कभी कभी वो प्यारी सी शैतानी बच्ची है, कभी कभी एक प्रोफेशनल चाय बनाने वाली है, और कभी कभी न्यूयॉर्क से आई हुई क्रिएटिव पर्सन है। बहुत सारे चेहरे हैं उसके। हाँ बहुत सारे। क्या मैंने ठीक से बताया? बहुत प्यारी है वो लड़की जिसे कोई भी पसंद करता है। कुदु कुदु कुदु। अरे थोड़ी तालियां तो बजाओ प्लीज। हाँ हाँ।
लेकिन मैं कुछ और ही कहना चाहती थी। क्या था वो?
लो वो आ गई, हमारी प्रेशस, हमारी प्यारी राज दुलारी सनेम।
हाँ मिस डेरेन, मैं यहाँ हूँ।
सनेम कहाँ थी तुम अब तक?
आर्काइव रूम में थी लेकिन अभी यहाँ हूँ।
ओके, मुझे कुछ पूछना था तुमसे, कुछ कहना चाहती थी लेकिन अभी कुछ याद नहीं आ रहा। तुम्हारी वजह से मैं सब कुछ भूल गई। मुझे कुछ पूछना था जेजे, तुम्हारी वजह से मैं कंफ्यूज हो गई हूँ। वो क्या था? अभी मैं जा रही हूँ, बाद में आती हूँ।
जी जी, तुम सुपर हो, सुपर। क्या परफेक्ट मैनेज किया तुमने।
और सच में मैं बिल्कुल एक शोमैन की तरह हूँ, वन मैन शो।
ये सूट करता है तुम्हें।
ओ सच में? कहाँ गई थी तुम मेरी प्यारी दोस्त?
<laughs> मैं एक स्पोर्ट्स सैलून में गई थी ज़ैदा के साथ।
सच में?
धीरे बोलो जेजे, यहाँ आओ, यहाँ बैठो, आओ यहाँ बैठो।
अब बताओ सनेम।
क्या कर रहे हो जेजे? जानते हो ना यहाँ हमारे इर्द गिर्द कितने कैनिबल्स हैं। यहाँ पर एक तरफ तो वो मिस्टर एमरे है और बाकी सारे कैनिबल्स हैं।
लेकिन कैसे? मिस्टर इमरे तो अच्छा इंसान बनने की कोशिश कर रहे हैं, कहीं वो फिर से अपनी डार्क साइड पर तो नहीं चले गए?
मैंने बताया था ना कि उन्होंने मुझे धमकी दी थी
हाँ दी थी,
और उसके बाद फूल देकर सॉरी भी कहने लगे थे। शायद कोई नई ट्रिक हो सकती है उनकी।
लेकिन सनेम हम इस सच्चाई को भी खोज कर निकालेंगे।
हाँ बिल्कुल, लेकिन बहुत ज्यादा केयरफुल रहकर, और भी केयरफुल रहना होगा हमें अब।
एब्सोल्युटली, हमें बहुत चौकन्ना रहना पड़ेगा। और एक बात कि हमारी आंखें हमेशा उन पर होनी चाहिए, हमें अलर्ट रहना पड़ेगा।
हाँ बिल्कुल, ऐसा ही करना। हाँ यहाँ कुछ भी हो सकता है, ये ऑफिस कैनिबल्स से भरा है।
सही कहा,
हमें हर जगह चेक करनी पड़ेगी, हर जगह।
सच में करनी पड़ेगी।
हाँ ऐसा ही लगता है।
हाँ ऐसा ही है।
सलीम,
हाँ बिल्कुल। मिस्टर जान,
What's up जीजे, जरा मेरे कैबिन में आओगी?
ठीक है, हमें अपनी आंखें खुली रखनी है।
हाँ अभी से काम शुरू करते हैं।
हमने ये सब अभी शुरू किया है, इसलिए ये हमारी एक टेस्ट होगी।
अब मेरी आंखें उस पर रहेगी।
ओके। बाप रे, ये जगह तो बहुत ही खतरनाक हो गई है, बहुत ही खतरनाक।
बोलिए मिस्टर जान।
क्या बात है,
Good morning mister Jan.
आज तुम जरा लेट आई थी, क्या वो आराम कर रही थी क्या?
मैं आर्काइव कमरे में थी।
रियली? हमें जो लॉन्च करना है उसमें मुझे तुम्हारी हेल्प चाहिए।
हाँ हाँ बिल्कुल करूंगी, क्यों नहीं करूंगी। मैं आपको हर काम में मदद करूंगी क्योंकि मेरे चेहरे पर कोई मास्क नहीं लगा हुआ है।
Okay, I understand. अच्छा देखो, तुम्हें एक काम करना है, तुम्हें बिलबोर्ड बनाना है, बना पाओगी?
मैं समझ गई, फिक्र मत कीजिए, मैं कर लूंगी। इस काम के लिए आप मुझ पर भरोसा कर सकते हैं।
ओके ओके, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट काम है। लॉन्च के दिन हमें बिलबोर्ड रेडी करना है, उसका कैंपेन हमें तूफान की तरह करना है, ठीक है? तुम समझ रही हो मैं क्या कह रहा हूँ?
जो भी आपके लिए इम्पोर्टेंट है वो मेरे लिए भी उतना ही इम्पोर्टेंट है।
हाँ
आप बिल्कुल फिक्र मत कीजिए। हाँ
ओके, सही है। अच्छा, कुछ प्रॉब्लम तो नहीं है ना?
नहीं बिल्कुल नहीं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। और अगर आएगा भी तो मैं उसे देख लूंगी, don't worry.
हाँ, लेकिन मुझे ऐसा क्यों लग रहा है कि तुम्हें मुझसे कुछ पूछना है? मतलब तुम्हारे मन में कोई सवाल चल रहा है, you know what I mean, समझ रही हो ना?
नहीं, हर चीज एकदम क्लियर है, मुझे सब दिखाई देता है।
ठीक है,
मैं सब कुछ सॉल्व कर सकती हूँ, आप मुझ पर ट्रस्ट कीजिए।
ओके, I understand. जल्दी से ये काम खत्म करो, इसके बाद मेरे पास तुम्हारे लिए एक और इंपॉर्टेंट टास्क है।
मैं तैयार हूँ, चाहे कोई भी काम हो।
ओके, मुझे तुम पर ट्रस्ट है।
वो मुझ पर ट्रस्ट करता है। मिस्टर जान, मैं आपको हर खतरनाक लोगों से बचाऊंगी। आप मुझ पर भरोसा कीजिए।
हमने प्रिपरेशन पूरी कर ली है, हम शुरू कर सकते हैं। हम तैयार हैं।
ओके ठीक है। Come on my friends, अपने एनर्जी को हाई रखना। अच्छा सुनो, हम एक छोटा सा पार्ट ले लेंगे अभी। तुम दरवाजे के बाहर जाकर एक बार अपनी गन से फायर करना, किसी को देखने की जरूरत नहीं है। ओके, समझ गए ना तुम? ठीक है, चलो शूटिंग शुरू करते हैं।
हाँ, हम शूटिंग शुरू कर सकते हैं।
शूटिंग शुरू हो रहा है अभी।
आप यहीं पर खड़े रहिए, जो भी होगा असिस्टेंट बता देगी।
Thank you.
3, 2, 1, start.
Action.
अपना मुंह बंद करो और चुपचाप चलो।
छोड़ो मुझे, छोड़ो, छोड़ो, बचाओ,
चलो यहाँ से, कार में बैठ जाओ।
गेट।
वो मेरे हाथ से गिर गई थी।
ऐसा मत करो यार, ऐसा मत करो।
मैं जाकर उसको एक बार समझा कर आती हूँ।
अरे इसको तो इतना भी पता नहीं कि गन कैसे पकड़े, कैसे सिक्योरिटी गार्ड है। देखो तो किसी सीईओ की तरह ड्रेस पहना हुआ है। इसे समझाने जाओगी सुबह हो जाएगी। दूसरा एक्टर का है?
उसको जरा देर हो गई, मैं देखती हूँ।
वो भी इसके जैसा ना हो।
अरे कहाँ थे तुम? इधर आओ।
Oh, I am really sorry.
इनको जरा देर हो गई थी, यही है दूसरे।
हेलो सर, कैसे हैं आप?
मैं इनको मेकअप रूम में नहीं भेज सकती क्योंकि देर हो गई है।
I am sorry, रास्ते पर कुछ ऐसा हो गया कि मुझे लेट हो गया।
ये हुई ना बात, बढ़िया है।
हाँ,
बहुत बढ़िया।
क्या हुआ?
ऐसा ही चाहिए था। घूम जाओ जरा, क्या बात है।
सच कह रहे हैं आप?
इसने स्क्रिप्ट पढ़ी है क्या? दी है?
नहीं सर, मुझे कुछ पता नहीं था।
कोई बात नहीं है, तुम बिल्कुल फिट हो। मेकअप भी हो गया है। क्या एक्टर है, काम करने की क्या टेक्निक है। बहुत बढ़िया, पसंद है। <laughs>
ये तो आपका बड़पन है सर।
देखो कितना हम्बल है, बिल्कुल अल पचीनो जैसा है। देखा
सर आप भी ना।
देखो सीन में ये कर, क्या नाम क्या है तुम्हारा?
उस्मान।
उस्मान। हाँ नहीं नहीं नहीं, कोई जरूरत नहीं, ये कॉस्ट्यूम मेकअप बहुत बढ़िया है, बहुत बढ़िया।
सर इनका मेकअप करवा दूं?
देखो उस्मान, मैं चाहता हूं कि तुम टफ लगो और बिंदास दिखो।
टफ और बिंदास।
तुम टफ और बिंदास सिक्योरिटी गार्ड हो, सिर्फ एक बार फायर करना है, ठीक है? यार
ठीक है सर।
इस वक्त मैं श्योर नहीं हूं, उनकी बॉडी लैंग्वेज काफी अजीब सी लग रही है। ये कर क्या रहे हैं नहीं पता। अरे क्या कर रहे हैं? ये तो मिस आइलिन से बात कर रहे हैं। मुझे तो अपनी गर्दन पर उस औरत के नाखून दिखाई दे रहे हैं।
ओके, आइलैंड में जल्दी आ जाऊंगा।
आइलिन कहा? उन्होंने आइलिन कहा। Sanem, Sanem, इधर आओ ना।
क्या हुआ? बोलो,
तुम बिल्कुल सही कह रही थी कि एमरे एक्टिंग कर रहा है। वो अभी आइलिन से फोन पर बात कर रहा था, वो जल्दी मिलने वाले हैं।
तुम्हें कैसे पता चला? मैंने पहले ही तुमसे कहा था ना।
हाँ हाँ तुमने कहा था, लेकिन तुमने मुझसे कहकर मेरे लिए मुसीबत खड़ी कर दी है। अभी अभी चाय बनने रखी है, थोड़ी देर ऐसे ही छोड़ देता हूँ ताकि खुशबू बहुत अच्छी आए, समझ रही हो ना? टारगेट चला गया।
चलो यहाँ से, चलो चलो मेरे साथ चलो।
आ रहा हूं ना। ये क्या है, क्या कर रही हो तुम?
ये लो, हम उसे फॉलो करेंगे।
फॉलो करेंगे, तुम्हारा दिमाग तो खराब नहीं हो गया?
मेरा मतलब है हम उसका पीछा करेंगे। चलो जल्दी।
कहाँ जा रहे हो तुम दोनों? हाँ
कुछ नहीं, सब ठीक है। हम प्रिंटिंग हाउस जा रहे हैं, वहाँ कुछ प्रॉब्लम है, वो ठीक करके आते हैं।
ठीक है, काम खत्म करके जल्दी आना।
मिस्टर एमरे,
अचानक से क्यों चिल्ला रहे हो तुम जेजे?
जैसा आप कहें।
आ आ
चलो चलते हैं।
चलो चलते हैं ना अब।
मैं ब्लॉक हो गया हूँ। जैसा आप कहें मिस्टर एम, जैसा आप कहें।
आ आ
जे जे तुम चुप नहीं रह सकते। जे जे छिप जाओ। चलो चलो चलो। जे जे टैक्सी बुलाओ।
ओके। ओ टैक्सी वाले भैया, वो क्या है ना, मैं सबको रिस्पेक्ट देता हूँ इसलिए टैक्सी वाले भैया बोला।
क्या टैक्सी वाले भैया? ओह ओह, वो निकल तो नहीं जाएगा ना?
नहीं नहीं, हम उनको पकड़ लेंगे। मिस्टर एमरे अभी भी मिस आइलिन के कांटेक्ट में हैं।
अरे क्या कर रहे हो, टैक्सी में आ जाओ ना।
मैं क्या कर सकता हूँ, मुझे तो कहना ही पड़ेगा ना, क्योंकि मुझे रिलैक्स होना है। अब क्या करूँ?
हमें वो सामने जा रही कार का पीछा करना है।
क्या बात है, मैं हमेशा से ये करना चाहता था।
कितनी अच्छी जगह है ये, एकदम हाई क्लास। Thanks.
चलो ना।
वो कितना एलिगेंट है, मुझे उसकी स्टाइल बहुत पसंद आई।
I can't believe
हाँ, चलो चलो चलो, आराम से आराम से आराम से, जरा ठंडे दिमाग से काम करना पड़ेगा।
वो वही है।
वो देखो, वो देखो, वहाँ बैठे हैं।
यार जीजी, इसने तो सच में अपने चेहरे पर नकाब लगाया है।
मैंने तो तुम्हें पहले ही बताया था कि वो दोनों अभी भी साथ हैं।
वो वही है?
हाँ वही है।
देखा, मैंने कहा था ना तुमसे, वो नाटक कर रहा है।
सही कहा, मैंने देखा था। उसने इसको ऑफिस से भगा दिया था। अब मैं समझ गया, किसी भी एम्प्लॉय को अगर काम से निकाल दिया तो उसे फिर से बुलाया जा सकता है।
जी जी, ऐसी बेवकूफी भरी बातें मत करो। तुम्हें यकीन है कि वो?
आप क्या लेना चाहेंगे?
Thank you miss Eileen और मिस्टर एमरे दोनों खा रहे हैं ना अभी।
जी जी, मैं मारूंगी तुम्हें, चुप रहो एकदम। हम ना थोड़ी कमर्शियल बातें कर रहे हैं, थोड़ी इम्पोर्टेंट है, तो अगर कुछ चाहिए होगा तो हम आपको बुला लेंगे। ओके
जी, thanks जरूर।
वो लोग क्या बातें कर रहे होंगे और किस बारे में बातें कर रहे होंगे सनेम?
लेकिन वो लोग क्या बातें कर रहे होंगे? वही झूठे प्लान्स। क्या तुम्हें लगता है कि वो आइलिन है? क्योंकि आइलिन के बाल कम से कम 2 सेंटीमीटर लंबे हैं।
क्या बकवास कर रही हो? ये वही है, वो लोग बैठकर खा भी रहे हैं, दिखता नहीं तुम्हें?
मुझे यकीन नहीं हो रहा क्योंकि उसके कंधे थोड़े अजीब है और मिस आइलिन के कान भी थोड़े अलग हैं।
सनेम, तुम पहले से ही ऐसी बातें बोले जा रही हो। अगर डर लग रहा है तो हम चलते हैं।
कुछ भी बको मत, जब तक इसका असली चेहरा मिस्टर जान के सामने नहीं लाऊंगी कहीं नहीं जाने वाली।
अच्छी बात कही। ये देखो, सीजर सलाद 85 लिराज में है।
अच्छा तो ऑर्डर करो ना, दोनों खाएंगे।
क्या?
चुप रहो जेजे।
क्या कह रही हो सनेम? 85 लिराज में एक सलाद है, उससे अच्छा तो ऑफिस की चाय पीते हैं, वो तो कम से कम फ्री है।
हमारी कंपनी में कियोस्क चल रहा है, तुम्हारी जॉब भी जा सकती है, ऑर्डर करो।
Hi
Jeda, welcome.
Thanks. मुझे कुछ सवाल पूछना था, इसलिए मैंने सोचा कि फोन ना करके तुम्हारे पास ही आ जाऊं।
I am sure तुम लॉन्च को लेकर बहुत एक्साइटेड हो, हम भी बहुत एक्साइटेड हैं। प्लीज बैठो ना।
हाँ, मैं बहुत एक्साइटेड हूँ, लेकिन अच्छा है ना कि मेरे पास शक की कोई गुंजाइश नहीं है। तुमने काम कर दिया और मुझे तुम पर पूरा ट्रस्ट है।
Thank you so much for trusting.
बहुत हो गया इसका ये सब। ये औरत तो रोज रोज आने लगी है।
मेरी यहाँ विजिट करने की कुछ और भी वजह है।
रियली? क्या वजह बताओ?
ये तुम्हारे लिए।
वाह, ये तो कमाल का लग रहा है जेदा, ये तो
हाँ, फर्स्ट प्रोडक्शन में से एक है।
प्रेजेंट क्या हो सकता है वो?
क्या होगा?
ये प्रेजेंट देने के पीछे रीजन क्या है?
कौन सा प्रेजेंट है? क्या है?
तुम लोग यहाँ पर क्या कर रहे हो? चलो जाओ अपना काम करो।
हम लोग जा रहे हैं।
क्या होगा वो?
ये कमाल की लेंस है। This is too much.
अपने वक्त की लेजेंडरी टेक्नोलॉजी जो इस वक्त भी काम करती है।
बहुत ही स्पेशल प्रेजेंट है, पर तुम्हें ये मिला कहां से?
मैंने सालों पहले एक ऑक्शन से खरीदा था।
जेदा, ये बहुत ही एक्सेप्शनल प्रेजेंट है। Thank you very much, लेकिन मैं ये एक्सेप्ट नहीं कर सकता। प्लीज तुम बुरा मत मानो।
जान प्लीज, मुझे ऐसा लगता है कि इस कैंपेन के साथ कंपास स्पोर्ट्स की नई पारी शुरू होगी। हो सकता है तुम इससे कुछ फोटोज ले सको, क्योंकि इससे पहले टेक्नोलॉजी और सनीम दोनों एक साथ नहीं थे ना।
हाँ, क्यों नहीं, ये हो सकता है। अच्छा, वैसे तुम्हारे दिमाग में लॉन्च को लेकर क्या चल रहा है?
हाँ बिल्कुल, मैं एक पार्टी के बारे में सोच रही थी। लॉन्च के लिए पार्टी रखते हैं।
ये फिल्टर कमाल का है। मिस्टर एमरे की आंखें दिखाई नहीं दे रही हैं, अभी भी उसके सर पर कुछ एरोज हैं।
हाँ, बहुत फनी था।
सनेम, वो औरत कुत्ता बन गई। मैंने उस औरत को कुत्ता बना दिया।
ठीक है, फिर तुम मिस्टर जान को ये बताना कि तुमने एक औरत को कुत्ता बना दिया।
मैंने वो औरत कुत्ता बन गई।
जी जी, मुझे यहाँ से कुछ प्रॉपर दिखाई नहीं दे रहा। चलो यहाँ से।
ओके।
अब चुपचाप यहाँ से चलो।
हाँ,
ओके
ये टॉयलेट किस तरफ होगा?
ओके, अब ऐसे करो जैसे हम एक सेल्फी ले रहे हैं।
बहुत अच्छे।
तो बताओ तुम कैसी हो? हाँ?
ये कैसे हुआ?
तुम्हें खाना पसंद आया या नहीं?
ये तो मिस आइलिन नहीं है।
लेकिन वो तो फोन पर यही बात कर रहा था। आइलीन, आइलीन, मैंने सुना था, मैंने अपने इन कानों से सुना था।
लेकिन तुम्हें इसकी कीमत चुकानी पड़ेगी जेजे।
सनेम शांत हो जाओ, शांत हो जाओ, चलो चलो।
वो लोग यहाँ क्या कर रहे हैं?
सनेम, जेजे, तुम लोग यहाँ क्या कर रहे हो?
अरे मिस्टर एमरे,
मिस आइलिन, वो
हम लंच ब्रेक के लिए यहाँ आए थे। किसी ने कहा कि यहाँ बहुत डिलीशियस खाना मिलता है, इसलिए।
वाह, क्या कोइंसिडेंस है ना। ये है मिस आइलिन, मैं इनसे मीटिंग करने आया था। ये जनरल मैनेजर है कार्डिनल बैंक के। ऑलराइट।
इतनी यंग एज में जनरल मैनेजर, क्या बात है, आपको कोई फायर नहीं कर सकता।
हाँ, ये इसका प्रॉब्लम है।
हाँ।
अब चलो, लंच ब्रेक खत्म हो गया है, अब हम चलते हैं।
हाँ हाँ
हमें उस फाइल को चेक करना है जेजे जिस पर हम काम कर रहे थे।
हाँ बिल्कुल बिल्कुल, चलो चलते हैं मिस सनेम।
चलो अब चलते हैं, फिर कभी मिलेंगे। चलो अब।
जी हाँ चलते हैं अब। ओके।
तुमने तो सब कचरा कर दिया जेजे। कसम खाओ कि मिस्टर एमरे ने मिस्टर जॉन से कुछ नहीं कहा था।
क्या वो उनसे कह सकता है? नहीं कहेगा ना। और जब तक तुम्हें पूरी जानकारी ना हो तब तक ऐसी हरकत मत करना।
तुम इस बात से श्योर हो जाया करो कि तुमने क्या सुना है।
सनेम, जब तक मिस्टर एमरे कुछ ना बोले तब तक तुम कुछ मत बोलना, ओके?
ठीक है।
बढ़िया,
ये यहाँ पर क्या कर रही है यार?
मैं आता हूं।
सनेम,
ओ मिस जैदा,
कैसी हो तुम?
अच्छी हूँ। क्या कोइंसिडेंस है, है ना?
हाँ बिल्कुल सही कहा,
जेदा के पास बहुत अच्छा आइडिया है लॉन्च के लिए और आज वो आइडिया हमारे साथ शेयर करने आई है।
आजकल तो हर एक के पास आइडिया होता है।
रियली? अरे वाह, मतलब आप काम कर रही थी।
हमेशा करती हूँ। और मैं आज एक प्रेजेंट भी लाई हूँ जान के लिए।
प्रेजेंट? क्या वो आपको पसंद आया मिस्टर जान?
हाँ, बहुत ही अच्छा है। एक कैमरा है जो रेयर पीस है, बहुत ही पुराना है, आजकल मिलता भी नहीं है। एक्चुअली सच कहूँ तो वो एक एंटीक है।
ये औरत बहुत खतरनाक है।
अब मुझे चलना चाहिए, हम मिलते हैं।
हाँ,
Bye bye, take care.
bye bye.
Thank you. Hello Jeda,
कैसे हैं मिस्टर एमरे?
तुम कहीं जा रही हो?
हाँ, मुझे कुछ बातें बतानी थी जान को, इसलिए आई थी। अब मैं जा रही हूँ, स्पोर्ट्स सैलून में जा रही हूँ।
ओह रियली? उसने मुझे भी कहा था, लेकिन मेरे पास जाने का टाइम ही नहीं है।
हमें अपने लिए तो वक्त निकालना ही चाहिए ना। मुझे एक अच्छी जगह जाना था और एक दोस्त चाहिए था जो मुझे कंपनी दे सके।
मेरा भाई अच्छा दोस्त तो है ही, पर बहुत अच्छा ट्रेनर भी है, खासकर किक बॉक्सिंग का।
क्या बात कर रहे हो?
Trust me,
अरे ये तो मैं कई दिनों से करने की सोच रही थी।
मेरा भाई तुम्हें सिखा देगा। I am sure he will definitely do it. उससे अच्छा टीचर तुम्हें नहीं मिलेगा।
सही कह रहे हो।
एक और बात कहूं तुम्हें, तुम दोनों अच्छे कपल लगते हो।
अच्छा, अगर तुम कहते हो तो।
हाँ सच में, मैंने बहुत वक्त से उसकी इतनी अच्छी ट्यूनिंग किसी और के साथ नहीं देखी है। Trust me, मेरा भाई जरा अजीब है। <laughs>
मेरी कार आ गई है। See you,
See you.
जल्दी मिलते हैं। चलो जल्दी।
हेलो,
क्या हुआ सनम?
मैं वो प्रोजेक्ट की फाइल देख रही हूँ, वो जो ड्राफ्ट है वो।
ये लो, यह है।
मुझे ये कैसे नहीं दिखाई दी?
और कोई काम है? चाहिए तो ये ले जाओ।
नहीं, मैं इसे यहीं से भी पढ़ सकती हूँ।
ओके।
ये ज़ैदा ने दिया हुआ गिफ्ट है क्या?
हाँ,
आप कह रहे थे स्पेशल है
बहुत ज्यादा स्पेशल है।
और रेयर पीस भी।
हाँ बिल्कुल तुम्हारी तरह, एकदम रेयर।
हेलो भाई,
एमरे, मीटिंग कैसी रही?
बहुत अच्छी रही, हमारी बहुत अच्छी बातें हो गई। आइलैंड कमेटी से बात करके हमें बताएगी।
वेरी गुड, सब कुछ जल्दी ठीक हो जाएगा। बस एक ही चीज है जिस पर फोकस करना है, वो है लॉन्च। मैं डेरन से बात करूंगा, वो सब मैनेज कर लेगी।
ठीक है। <laughs>
मिस्टर जान, मैं भी चलती हूँ।
मुझे तुमसे बात करनी है।
मिस्टर एमरे, जब आपने मिस आइलिन कहा ना,
तो तुमने सोचा कि मैं मेरे भाई के पीछे कुछ गड़बड़ कर रहा हूं, है ना?
मेरे पास ऐसा सोचने के कई रीजंस हैं।
तुम्हें जो सोचना है तुम सोच सकती हो सनेम, पर इससे सच्चाई नहीं बदलेगी। मुझे मेरा सबक मिल चुका है। तुम्हारी बहन ने मुझे बदल दिया है। अब तुम जा सकती हो।
आराम से पढ़ कर दीजिए। कितना अच्छा लग रहा है। कहाँ थी मैं? आए सुन, आ जाओ आ जाओ। तुम भी कोई किताब पढ़ लो जिससे तुम्हारा दिल और तुम्हारी आत्मा क्लीन हो जाए। आ जाओ।
अरे बाप रे, ये बहुत कीमती है, हमें इनको संभाल कर रखना होगा।
चिल्ड्रन, मेरे करीब मत आओ, समझे?
क्या? अरे तो तुम रखो ना,
ए, कम से कम 3 मीटर का अंतर रखो, समझे?
मेरी वजह से नहीं तुम्हारी वजह से हुआ है।
गॉड, ये सब तुम्हारी वजह से हुआ है।
मैंने कहा, मैंने सुना, मैंने नहीं कहा कि मैंने देखा है। अजीब है, तुमने उसके फोटो जूम करके देखे थे ना, तुम्हें नहीं पता चला वो मिस आइलीन नहीं है।
तुमने मुझे आकर कहा था कि ये तुमने सुना है।
लेकिन मैं फोटो निकालने पर कंसंट्रेट कर रहा था इसलिए नहीं देखा।
तुम फोटो ले रहे थे, तुमने उन्हें जूम किया था ना?
मुझे भी शर्म आ रही है, मैंने तुम्हारी मदद करने की कोशिश की है, मेरी गलती थी।
सनम,
हाँ बोलो जान। मिस्टर जान, इसे पकड़ो, ये ले।
क्या हुआ?
Sanem, अब मैं तुम्हें इस पूरे कैंपेन का सबसे फ्रेजाइल सेक्शन के बारे में कुछ बताने जा रहा हूँ। तुम तैयार हो सुनने के लिए?
हाँ, ऑफ कोर्स, Yes please.
Okay, तो ये देखो, मैंने सारे स्लोगन्स को अरेंज कर दिया है, लेकिन यहाँ पर नहीं है। मैंने बस उनकी पूरी लिस्ट तैयार कर ली है जो तुम्हें यहाँ मिल जाएगी, ठीक है? और एक और बात सुनो, हर एक स्लोगन हर एक मोहल्ले के हिसाब से लिखा गया है। I mean, हर एक मोहल्ले का एक स्लोगन है। यहाँ तुम्हें सारे विजुअल्स मिल जाएंगे नीचे, ठीक है? तुम्हें जल्द ही सारे बिलबोर्ड्स तैयार करवाने हैं।
मैं
हाँ, तुम्हें ही कह रहा हूँ, तुम ही इस कॉन्टेस्ट की क्रिएटर हो और इसकी कोऑर्डिनेटर।
ऑफ कोर्स, मतलब मैं करूंगी, मैं कर सकती हूँ, बल्कि मैं तो बहुत एक्साइटेड हूँ।
Calm down, calm down. तुम्हें लॉन्च से पहले करवाना है। लॉन्च के दूसरे दिन ही ये सारी जगह पर, I mean सारे एरियाज में ये बिलबोर्ड्स लग जाने चाहिए। तुम्हारे पास वक्त बिल्कुल भी नहीं है, तो I think you should start now, है ना?
क्या ऐसा लॉन्च?
सनम, अगर तुमसे नहीं हुआ तो मैं डेरन से कह सकता हूँ।
मैं अपना काम करूंगी मिस्टर जान, मैं अपना काम कर रही हूँ। मैं पहली इंसान थी ना जिसने इसकी आइडिया दी थी। मैं इस प्रोजेक्ट की कोऑर्डिनेटर हूँ ना, तो क्या आप मुझे मेरे हिसाब से काम करने देंगे?
Okay okay, calm down, calm down, no problem. मैं सिर्फ इतना कहना चाहता हूँ कि जो स्लोगन्स हैं उसे सिंक्रोनाइज करो। हाँ ठीक है, ओके, हाँ सही है, तुम ब्रेव हो, तुम मैच्योर हो, तुम कर सकती हो, I know.
ठीक है, मैं समझ गई, ये मेरा पहला काम नहीं है, मैं कर लूंगी।
Bye.
अरे यार, ये हमारी क्या हालत हो गई है।
जब से लाइब्रेरी बनी है तब से कोई ढंग की शर्ट तक नहीं पहन पाया हूँ मैं।
बिल्कुल सही कहा यार, मेरे साथ भी यही हो रहा है। वही सेम खाना खाना पड़ता है 3 दिनों तक। वो अपनी लाइब्रेरी में बैठी मस्त रहती है। उसने तो घर पर बहुत सारी किताबें लाई हैं, जैसे कि हम सब तो किताबें ही खाने वाले हैं।
हम क्या ऐसे बैचलर्स की तरह जिएंगे? कल रात मैंने डिशेस भी साफ किए। ये लाइब्रेरी हमारे लिए ठीक नहीं है। हमारी हालत कैसी होगी, ये कुछ करना पड़ेगा।
सच में अच्छी नहीं है। हमें इसका कोई ना कोई सही सोल्यूशन निकालना ही पड़ेगा, वो भी जल्द से जल्द।
एग्जैक्टली, अच्छा किया जेदा। अच्छा, मैं तुम्हें स्पोर्ट्स क्लब में मिलता हूँ। हाँ, जरा प्रैक्टिस करना चाहता हूँ। बस और कुछ नहीं। अच्छा, तुम भी वहां आ रही हो, ठीक है, कोई बात नहीं। मैं तुम्हें विटामिन बाद में मिलता हूँ। अपने ट्रेनी को जान देवत कॉकटेल तो पिला ही सकता हूँ, राइट? <laughs> चलो, I will see you there.
जे जे
नहीं, मैं एक्सेप्ट नहीं करूंगा।
जे जे, मैंने अभी तक तुमसे कुछ नहीं कहा।
कोई बात नहीं, लेकिन मैं पहले से ही नो कहूंगा ताकि मैं किसी मुसीबत में ना फंसूं। सॉरी।
जे जे, तुम यहाँ आओ ना, पहले यहाँ बैठो। ये देखो, देखो यहाँ पर बहुत सारे विजुअल्स हैं।
अरे तुम चाहती क्या हो, मैं क्या देखूं? मुझे यहाँ इस पहेली में उलझाकर तुम कहाँ जा रही हो?
अरे ये सिर्फ काम है जो तुम्हें करना है, दिखता नहीं कि तुम्हें। ये कंपास स्पोर्ट्स के लिए है, ये सिर्फ बिलबोर्ड विजुअल्स है जो तुम्हें अरेंज करने हैं मोहल्ले के हिसाब से, बस कुछ नहीं।
लेकिन ये सब मैं नहीं कर सकता।
हेलो अयहान,
आयहान, क्या आयहान से तुम मेरी कंप्लेंट करोगी?
अयहान ये बहुत अर्जेंट है, हमें स्पोर्ट्स सैलून जाना होगा, हमें अभी मिलना होगा Ayhan।
Sports salon?
Come on. जे जे
नहीं, मैं ये काम नहीं कर सकता, मैं इस काम को रिजेक्ट करता हूं।
जे जे, तुम्हें मेरी मदद करनी ही होगी क्योंकि हर जगह पर अब पिराना है, पिराना है, हर जगह पिराना पिराना।
पिराना पिराना है, हर जगह है, इसीलिए चुपचाप यहाँ पर काम करोगे।
वो हर जगह है, हर जगह है। उसने कहा पिराना है, पिराना पिराना। तुम अपना काम करो, यहाँ कुछ नहीं है। हाँ, मुझे लगा कि यही पिराना है, ये तो कचरे का डिब्बा है। अपना काम करो।
तुम सब कुछ समझ गई ना?
हाँ हाँ समझ गई सब कुछ।
पहले सब कुछ क्लीन करोगे, उसके बाद तुम लोग 1 घंटे तक कोई भी एक्सरसाइज कर सकती हो, ओके?
ओके, नो प्रॉब्लम, हम सब कुछ एकदम चकाचक कर देंगे, बहुत साफ सुथरा, आप देखती रह जाएंगी।
ठीक है, तो काम शुरू करते हैं। तो इसे अपने गले में पहन लो, चलो पहनो, ये लो।
लाइए दीजिए,
इसे गले में टांगना है।
हाँ, गले में पहनना है।
नेक पर लगाना है।
और हाँ, हमारे डेपो से जाकर अपनी यूनिफॉर्म ले लो और उसे पहन लो। वहाँ जो भी होंगे वो तुम्हारी मदद कर देंगे। अब वहाँ चली जाओ।
उसने यूनिफॉर्म कहा क्या?
हाँ।
यूनिफॉर्म क्यों यार? हर एक ने यहाँ पर ऐसे कपड़े पहने हैं जैसे मिलिट्री में हूँ।
तुमने उसे वो सब क्यों कहा यार, मैं तो डर गई थी।
अरे यार, वो मैनेजर है, मैं नहीं चाहती थी कि वो पहले दिन ही टोके हमें।
फिर अच्छा किया तुमने।
तुम समझ गए ना?
हाँ मैं समझ गया आयसुन, समझ गया, इतना बेवकूफ नहीं हूं मैं। मैं अभी जाकर उनको उकसाता हूँ, लेकिन उन्हें उकसाऊं तो कैसे उकसाऊं? उनके पास तो सदियों पुराने प्लेइंग कार्ड्स हैं और ना ही ये लोग कभी अपनी कुर्सियां छोड़ते हैं। कैसे करेंगे हम?
तुमने सुना नहीं मैंने क्या कहा? ये लोग तैयार बैठे हैं, मैं जानती हूँ ये लोग अपसेट हो चुके हैं। जाओ, मुझे तुम पर भरोसा है।
मैं अभी करता हूँ, लेकिन थोड़े पैसे दे दो, उनको चाय पानी ऑफर करनी पड़ेगी तभी तो काम होगा ना अपना। हाँ?
पैसे? कितने पैसे लगेंगे?
200 काफी हो जाएंगे।
क्या कहा? 200? क्या करोगे उतने पैसों का?
अरे डॉलर दे दो आयसुन, इन लोगों की तरफ जरा नजर डालो, तुम्हें नहीं लगता किसी भूखे गेंडों की तरह हैं ये लोग? अब मैं खाली हाथ जाऊंगा तो अच्छा नहीं लगेगा, इसलिए कुछ सैंडविचेस लेता जाऊंगा।
अच्छा, डॉलर है तो ठीक है।
हाँ ऑफ कोर्स। अच्छा सुनो, अब हम दोनों अलग अलग चलते हैं वरना लोगों की नजरों में आ जाएंगे। हाँ समझ गया, अब तुम जाओ।
समझ गए ना तुम पर भरोसा है मुझे। रुको जरा, देखकर अभी उस औरत से टकरा जाती।
अयहान, अयहान, हमारे पास ज्यादा वक्त नहीं है, हमें ये क्लीनिंग रात से पहले खत्म करनी है।
हाँ हाँ ठीक है, चलो अब शुरू करते हैं।
शुरू करते हैं।
कहाँ?
ट्रेडमिल पर।
नहीं नहीं, आप नहीं दौड़ सकते। अगर आपके जूते गंदे हुए तो ये ट्रेडमिल भी गंदा हो जाएगा, इसलिए आप नहीं दौड़ सकते।
लेकिन मैं तो अभी दौड़ने वाला हूँ।
अरे आप जाकर कहीं और खेलिए ना, वो देखिए वहाँ वहाँ कितने सारे खिलौने हैं, वहाँ जाकर खेलिए ना। मुझे यहाँ पर साफ करना है, इसीलिए यहाँ नहीं आ सकते। चलो अयान, कपड़े चेंज कर कर आते हैं मिस्टर जान के यहाँ आने से पहले।
तुम्हारे अंदर से कब मदर वाली फीलिंग आ जाएगी कोई नहीं कह सकता। अब क्या हुआ, यहाँ क्यों छिप रही हो?
जान, अयान, मिस्टर जान यही है।
हाँ, अरे ये यहाँ पर। अरे वाह सनम, देखो तो उसे, एकदम हरक्यूलिस दिखता है।
सच में?
अरे यार वो मेरे भाई जैसे हैं, बुरा मत मानना। एक सेकेंड एक सेकेंड, अरे वो औरत कौन है? कैसी ललचाई नजरों से उसे देख रही है।
हाँ, ज्यादा घुंघरालू, ज्यादा गधी, ज्यादा।
लगता है वो उसके पीछे पड़ी है। देखो जरा उसे, उसके मैनर्स तो देखो जरा, उसके सामने कितना ड्रामा कर रही है।
अयान अब मुझे प्रोवोक मत करो, समझी ना, मैं पहले से ही बहुत अपसेट हूँ। चलो अब चलकर कहीं छुपते हैं।
हाँ हाँ चलो चलते हैं।
यहाँ क्या कर रही हो?
हाँ, आपने तो हमें डरा ही दिया। हम लोग यहाँ क्या कर रहे हैं?
हम लोग तो यहाँ पर क्लीनिंग कर रहे हैं और मेरे ख्याल से खत्म हो गई।
बाकी सब जगह सफाई कर ली तुम लोगों ने?
हाँ, हम कैसे फिनिश कर सकते हैं?
हाँ, हमने बहुत जल्दी सब कुछ एकदम साफ सुथरा कर दिया। आप देख सकती हैं कि हर तरफ कितनी सफाई है। देखिए।
तुम लोगों ने इतनी जल्दी सफाई कैसे कर दी?
<laughs>
जरा वहां देखो, हर जगह डस्ट ही डस्ट है, डस्टबिन भरा हुआ है कचरे से।
कहाँ है वो डिब्बा?
कौन सा कचरे का डिब्बा कहाँ पर है?
वो देखो वहां पर जो है।
अयान, क्या तुम्हें कोई कचरे का डिब्बा दिखाई दे रहा है?
अरे हाँ, वो वहाँ पर रखा है।
क्या उसे खाली नहीं करोगे? उसे मैं खाली करूंगी क्या?
अच्छा, आप उसे खाली करने जा रही है?
अरे नहीं, आप ये सब क्यों करेंगी? हम किस लिए हैं, हम करते हैं ना।
चलो जाके उसे खाली करो और अपना काम अच्छे से करो।
हाँ, कोई हमें यहाँ नहीं चाहता। चलो चलते हैं।
जल्द ही सीखेंगे।
हो, मैं तो परेशान हो गई हूँ, तुम्हारी वजह से दूसरों की गंदगी साफ कर रही हूँ।
पहले गिव मी फाइव, उसके बाद मैं तुम्हें बताऊंगी क्या है।
क्या?
मेरे दिमाग में एक बहुत ही अच्छी आइडिया है, चलो वहां चलते हैं।
रियली?
मैं बहुत ही अपसेट हूँ।
सबकी गंदगी साफ करना मतलब बहुत मुश्किल काम है।
अयान, मेरे पीठ से ये हटाओ।
ये सारे तो मिक्स हो गए हैं। कौन सा था वो, कौन सा था, कौन सा था? ये मुझसे नहीं होगा, मैं ये नहीं कर पाऊंगा।
अब मुझे बताओ, दिखाओ सबको।
आइलैंड, ये शायद आइलैंड के लिए ही होगा।
तुम इसे कर लो।
दी आइलैंड। एक बात और है इसके बारे में। क्या कर रही हो गुलिस तुम? ये knock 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 क्यों कर रही हो?
जीजे, मैं तुम्हें कुछ बताना चाहती हूँ।
हाँ बताओ क्या हुआ है, बताओ बताओ जल्दी बताओ। नहीं बताना है क्या? अच्छा तो बताओ बताओ मेरा आईक्यू क्या होगा?
ये कोई ऐसी चीज नहीं है जो ऊपर से दिखाई देती है, लेकिन मैं फील कर सकती हूँ।
तुम फील कर सकती हो तो बताओ इस वक्त मेरा आईक्यू क्या है गुलीस?
अंडर 0 जेजे।
क्या बात कर रही हो तुम?
बस करो, मैं तुम्हें कुछ बताना चाहती हूँ।
क्या है बोलो भी, अब मैं बहुत बिजी हूँ, जल्दी बताओ।
जेजे, तुमने नोटिस किया? ऐसा लगता है कि लेला और मिस्टर एमरे कहीं और ही काम करते हैं। ऐसा लगता है।
मैंने नोटिस नहीं किया, नहीं किया, और मुझे ऐसी कोई भी बात मत बताना। इनफ, बस हो गया, कोई भी गॉसिपिंग नहीं चाहिए मुझे, समझी? तुम्हें दिखाई नहीं देता मैं काम में कितना बिजी हूँ, लेकिन तुम हो कि गॉसिपिंग किए ही जा रही हो गुलिस।
ओके ओके, मैं नहीं करती कुछ भी, सुनना नहीं है तो ठीक है, मैं जा रही हूँ।
तुम बात नहीं सिर्फ गॉसिपिंग करती हो, गॉसिपिंग। खिलौना हो तुम, चाबी वाला जो बजता ही रहता है।
उसकी बात को अनसुना कर दो, चलो अपना काम करो।
तुम मुझे क्यों घूर रहे हो? बताओ बताओ।
जे जरा तुम खामोश रहोगे प्लीज।
हाँ ठीक है, समझ गया, मुझे सिखा रहा है।
2 3 2. Exactly, one more. 2 3 2. 2 3 2.
वो वहां पर है।
अरे रुको भी सनम, तुम पागल हो गई हो, कहाँ जा रही हो?
मैं खुद को तमाचा मारना चाहती हूँ। अयान, मुझे रोको मत।
1 1 1. Okay, 2. Very good. Come on. Okay, come on. ये हाथ यहाँ पर रखना चाहिए, जॉ लेवल पर।
हाँ,
ये नीचे जाएगा। Come on. इसको स्टेबल रखो। Very good. जेदा, इसको ऐसा ओपन रखना पड़ेगा।
okay
Okay, come on come on come on.
हाँ, ओपन करते रहो।
1 2 1, come. तुम ऐसा करो, हमेशा जॉ के करीब होना चाहिए ये ऐसे।
okay
क्या कर रही हो तुम?
हिट करते वक्त स्टेबल रहो।
okay
okay, come on, चलो। ओके, स्टेबल रहो।
okay
Come on, 1 2 1. Focus रखो, स्टेबल रहो।
okay.
Very good. तुम बहुत अच्छा कर रही हो।
हाँ, क्यों नहीं, उसे तो जो चाहिए था वो मिल गया।
Okay, 1 2 1 1 2 1. Come on, come on.
हाँ।
चलो एक और बार। वेरी गुड, बहुत अच्छा किया, नाइस।
हाँ प्लीज, मुझे तो मेरा ट्रेनर मिल गया है, अब से मैं उसे कभी नहीं छोड़ूंगी। ओके, मैं जाकर पानी पीती हूँ, अभी अभी आती हूँ मैं।
ठीक है, हम करते हैं, चलो। ठीक है, लेकिन मैं यहाँ थोड़ी देर और रुकूंगा।
ओके।
जान मुझे माफ कर दो। क्या तुम मुझे ट्रेन कर सकते हो क्योंकि मैं इसमें नहीं हूँ?
हाँ वो तो दिख ही रहा है, और मैं कोई ट्रेनर नहीं हूँ, मेरे पास सबको सिखाने का वक्त भी नहीं है।
अरे प्लीज सब पोजीशन समझा दीजिए ना ठीक से।
अच्छा, मतलब तुम मुझे रिंग में इनवाइट कर रही हो?
हाँ।
तुम चाहती हो मैं रिंग के अंदर आकर तुम्हें सिखाऊं? हाँ ओके।
आपको मेरा घूसा खाना है क्या?
अरे क्या कर रही हो?
कैसा है? अच्छा है ना? अच्छा लगा ना?
आराम से, आराम से, काम डाउन।
मैं तो सीख रही हूँ, मैं सीख रही हूँ।
ना ना, अरे एटलीस्ट मुझे देखो तो सही। वैसे बिलबोर्ड्स बन गए क्या?
हाँ सब खत्म हो गया, सब खत्म हो गया। आपको मुझे यहाँ देखकर अच्छा नहीं लग रहा क्या? शायद आप ज़ैदा के साथ अकेले रहना चाहते हैं।
वो बस मेरी दोस्त है और कुछ भी नहीं।
बिल्कुल नहीं, आपके पास बस एक दोस्त है और वो मैं हूँ। मैं आपकी सबसे स्पेशल वाली दोस्त हूँ।
Come on Sanem,
क्या कम ऑन? हाँ क्या कम ऑन, क्या कम ऑन?
क्या?
मुझे पता है मैं क्या कर रही हूँ।
Come on, come on,
मैं बिल्कुल होश में हूँ, समझे आप?
it's a knockdown.
ये तो बस शुरुआत थी।
फिर तो गेम लंबा चलेगा।
मिस्टर जान, हम इंटरव्यू के लिए आए हैं, आप रेडी हैं?
हाँ, बस 2 मिनट।
आइए ना। मैं इनकी दोस्त हूँ और अभी हम ब्रेक ले रहे हैं। मुझे वार्म अप की बहुत जरूरत है, वरना मुझे ये कभी हरा नहीं पाएंगे। हम दोस्त हैं और एक साथ काम भी करते हैं।
हाँ, बिजनेस फ्रेंड्स हैं।
हम नॉर्मल फ्रेंड्स भी है वैसे।
Hello, welcome.
Hello.
और मेरे नौजवान दोस्तों, कैसे हो?
ठीक है,
हेलो।
हाँ, शुक्रिया शुक्रिया। अरे क्या हुआ है यहाँ? सब लोग ऐसे मुंह फुला के क्यों बैठे हो? कुछ हुआ है क्या? हाँ बताओ।
आजकल तो घर में खाना ही नहीं बन रहा।
तो हमारी बहुत है ईशान।
ओ, अब समझ आया, सारी लेडीज लाइब्रेरी में बिजी हैं। हाँ है ना?
हाँ।
घर का कोई काम नहीं चल रहा। कितनी बुरी बात है ये। माफ कर दो भाइयों, मुझे कुछ करना ही होगा। रेमी, सबके लिए चाय सैंडविचेस लेकर आओ। आज की ट्रीट मेरी तरफ से।
अरे वाह, बहुत बढ़िया, क्या बात है, ले आओ भाई।
हाँ, और स्पेशल सैंडविच मिस्टर नियाद के लिए, साथ में डबल चाय भी लेकर आओ, मसाला मार के।
नहीं नहीं, कोई जरूरत नहीं है। Thank you thank you. मैं भाइयों।
हेलो मिस्टर निहाद।
नहीं नहीं नहीं, आपको लेना होगा मिस्टर निहाद, प्लीज मेरी ऑफर एक्सेप्ट कीजिए। आप सबको हुआ क्या है? आप सब इतने थके हुए दिख रहे हैं, मुझे तो लगता है शायद आपको खिलाने के लिए सैंडविचेस भी काफी नहीं होंगे। देखो तो एकदम पपीते के सूखे हुए छिलके की तरह लग रहे हो सब लोग। मुझसे तो आपकी हालत देखी नहीं जा रही। वैसे ये सब कब तक चलेगा?
जब तक हमारी बीवियां सारी किताबें पढ़कर खत्म न कर दे।
किताबें खत्म होने का इंतजार मत कीजिए, अगर उसके लिए रुकोगे तो सब इंतजार करते करते मर जाओगे। वो काफी किताबें हैं और उसके अलावा अगर औरतें सारी किताबें पढ़ लेंगी फिर उन्हें तुम जैसे आदमियों की जरूरत ही नहीं होगी। मुझे माफ करना दोस्तों, लेकिन मैं सच्चाई बता रहा हूँ। हाँ यही सच्चाई है। मुझे माफ कर दीजिए मिस्टर नियाद, पर मुझे लगता है मिस्टर स्मेवकीपे ने गलती कर दी हमारी प्रेसिडेंट बनकर। इन बेचारे मासूम मर्दों को देखो, उनके कपड़े देखो कैसे गंदे हो गए हैं। आजकल यही मर्द मुर्दों जैसे बैठे रहते हैं। ये कैसी जिंदगी हो गई है? आप ये सब डिजर्व नहीं करते। अगर आप सब खुश हो तो मैं एक शब्द नहीं बोलूंगा, पर क्या है ये?
नहीं नहीं, सच बात
इस लाइब्रेरी को बंद करना ही होगा। चलो साथियों मेरे साथ, चलो सब लोग, चलो चलो, इस लाइब्रेरी को बंद करके ही रहेंगे।
रुको रुको मेरे दोस्तों, देखो भाइयों, औरतों को लगता है कि हमें उनकी जरूरत है। अगर हम वहां जाएंगे तो उन्हें लगेगा कि हम वीक हैं, पर हम वीक हैं क्या? बताओ, हम कमजोर हैं क्या?
नहीं,
बिल्कुल भी नहीं, हम वीक नहीं हैं।
बिल्कुल।
पर मिस्टर निहात, इसके अलावा हमारे पास और कोई चारा है क्या? ये लोग उसके पहले भूख से मर जाएंगे। देखिए जरा सोचिए।
हाँ।
क्या हुआ मिस्टर निहात?
अगर जरूरत पड़े हम हमारा खाना खुद बनाएंगे। क्या कहते हो?
बनाएंगे।
हम बनाएंगे। हम खुद के कपड़े, खुद की चड्डियाँ, खुद की बनियान, सब कुछ खुद ही धोएंगे।
हाँ, सही कहा,
बिल्कुल सही कहा।
उनके पास लाइब्रेरी है, हमारे पास ऑफिस है।
बहुत अच्छे,
बहुत सही कहा।
क्या बात है मिस्टर नियार, क्या बात है, क्या बात है।
वाह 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 वाह, ओहो बहुत अच्छा।
हम अपनी जगह बनाएंगे, उन्हें हमारे सामने झुकना ही पड़ेगा।
सही कह रहे हो।
वो जरूर आएगी, हमारा कैफे हमसे कोई नहीं छीनेगा।
आप हीरो हैं।
मर्दों का गैंग जीतेगा।
चाय और सैंडविच का बिल मिस्टर नियार दे देंगे, ठीक है ना?
ये बात है, क्या बात है, ओहो क्या बात है,
ब्रावो ब्रावो, क्या बात है।
हम अपनी जगह बनाएंगे, मर्दों का गैंग जीतेगा।
मैं 4 गिलास नींबू पानी पीऊंगा, 4 गिलास। हफ्ते भर की सारी निकाल दूंगा।
रामी, नींबू नहीं, खाली पानी पानी दे देना।
ये क्या बात, ये गलत बात है।
ये औरत भी ना चुड़ैल जैसे इनके पीछे पड़ी है, जहाँ वो जाते हैं वहाँ चली जाती है।
मिस्टर जान के अकेले की फोटो लेना चाहता हूँ।
ओके, जैसा तुम कहो।
वो वाकई में उसके पीछे पड़ी है। ओह my God, मुझे यकीन है कुछ दिनों में मीडिया इन्हें लवर्स बुलाने लगेगी।
अयहान, मुझे भड़काओ मत प्लीज।
भड़का नहीं रही हूँ, सच बता रही हूँ।
मुझे यहाँ आने दीजिए ना प्लीज। ओ सॉरी, मैं यहाँ आपको इंटरप्ट करने के लिए नहीं आई हूँ।
सनीम, तुम इंटरव्यू के लिए भी आ गई?
ओह नहीं, ये तो एक कोइंसिडेंस है ऐसा कह सकते हैं। मैं तो यहाँ एक्सरसाइज करने आई थी। आपको तो पता है ना कि ऑफिस में कितना काम रहता है, मैं कितनी बिजी रहती हूँ। मैं तो एक क्रिएटिव कोऑर्डिनेटर हूँ ना, इसीलिए मैं बहुत बिजी रहती हूँ। मेरा दिमाग तो काम करता है लेकिन मेरी बॉडी कभी कभी मुझे साथ नहीं देती, इसीलिए मुझे एक्सरसाइज की बहुत जरूरत है। इसीलिए मैं अपने पर्सनल कोच के साथ यहाँ आई हूँ। अयहान।
हाय।
हाँ, ये मेरी फर्स्ट क्लास ट्रेनर है, एकदम एकदम कमाल की ट्रेनर है।
मिस सनम हमारी कंपनी की बहुत वैल्यूएबल एम्प्लॉय है।
ओह thank you.
अगले सवाल पर आते हैं मिस्टर जान। मैं अभी स्ट्रेट फॉरवर्ड पूछने वाली हूँ, ये बहुत ही पर्सनल सवाल है। क्या आपकी जिंदगी में कोई स्पेशल है?
काश आपने मुझे इतना स्ट्रेट फॉरवर्ड नहीं पूछा था। मुझे मेरी प्राइवेट लाइफ के बारे में डिस्कस करना अच्छा नहीं लगता, तो मैं इस बात का जवाब देना पसंद नहीं करूंगा। Next question.
ये बताइए कि फ्यूचर में आपका शादी करने का कोई प्लान है?
नहीं, मैं खुद को एक फ्री सोल मानता हूँ, बिल्कुल एक वाइल्ड एनिमल की तरह जिसे आजादी सबसे कीमती है।
अच्छा, आजादी जरूरी है।
हाँ, यही सच है। वो क्या है ना, शादी करके मुझे लगता है कि शादी करके मेरी आजादी चली जाएगी।
अगर आपको कोई स्पेशल मिलती है तो क्या आपकी जिंदगी उसके लिए चेंज हो जाएगी?
मैं इतना भी रिजिड नहीं हूँ या मेरी कुछ ज्यादा डिमांड्स भी नहीं है, बस नॉर्मल एक्सपेक्टेशंस है। उस लड़की को इतना जानता हूँ कि मेरे लिए फिजिकल अपीयरेंस से बढ़कर एनर्जी है। वो काफी खुश, पॉजिटिव होनी चाहिए। वो ऐसी होनी चाहिए जिसने अपने अंदर का बच्चा अभी भी जिंदा रखा हो। वो काफी दयालु, थॉटफुल और अंडरस्टैंडिंग होनी चाहिए।
जिसका कैरेक्टर स्टेबल हो और सच कहूं तो एलिगेंस भी उतनी जरूरी है, और सबसे ज्यादा जरूरी है फ्रेग्रेंस। You know, मैं और वो एक फ्रेग्रेंस शेयर करें जो सिर्फ एक्सक्लूसिव हो मेरे और उसके लिए। मुझे घूमना पसंद है, अलग अलग लोगों से मिलना पसंद है, उनसे बात करना पसंद है, तो शायद यही चीजें हैं जो मुझे अट्रैक्ट करती है।
मतलब दुनिया घूमने के बाद भी वो आपको नहीं मिली। शायद वो आपके करीब यहीं कहीं है जान।
मे बी।
आप जाइए ना प्लीज।
हे रुको, क्या हमारे बीच वापस कुछ हुआ है क्या? कोई गलती हो गई मुझसे? हाँ बता दो मुझे यार।
नहीं, आप ऐसा क्यों कह रहे हैं?
अच्छा, तो मुझसे समझने में गलती हो गई। अच्छा मुझे एक बात बताओ, क्या तुम स्लाइटली भी जेलस फील कर रही हो? थोड़ा सा भी, लाइक 1%?
जेलस? मैं क्यों? मैं ज्यादा से क्यों जेलस हो जाऊंगी? This is not possible. मैं वैसे भी आपकी लगती कौन हूँ? हम तो बस बिजनेस फ्रेंड्स हैं ना, और एक दोस्त भला दूसरे दोस्त के प्राइवेट लाइफ से क्यों जेलस होगा?
सनम ठीक है, मैं समझ गया।
और आपको जिसके भी साथ रहना है आप रह सकते हैं, आप बैचलर जो है।
सनम,
मैं अपने काम पर जा रही हूँ, सॉरी।
ये स्लोगन गलत है और ये भी, ये सब ट्रैश में जाएगा। मैंने तुम दोनों को प्रिंटिंग हाउस भेजा था ताकि ये गलती ना हो, और मैं देख रही हूँ कि तुम दोनों किसी काम के नहीं हो। तुमसे कभी भी कोई भी काम ढंग से नहीं होता है क्या? जान, देखो हम अब पूरी तरह से बर्बाद हो गए हैं।
एक और स्लोगन फिर से क्या हो गया डैरन?
अब ये देखेंगे तुमने क्या किया।
क्या
इसे देखो, ये रहा बिलबोर्ड जो हमने कंपस के लिए ऑर्डर किया था। देखा आपने? इन दोनों ने ये सेम साइज का ऑर्डर किया है, जबकि मैंने इन्हें कहा था चेक करने के लिए।
ऐसे कैसे?
मैंने इन दोनों को साथ में प्रिंटिंग हाउस भेजा था और इन्होंने ये कारनामा किया है।
दोनों से क्या मतलब है? जेजे और
जीजी और Sanem।
ये तो सनम की रिस्पॉन्सिबिलिटी थी, जेजे की नहीं।
My fault, sorry.
Bravo, congrats.
Bravo Sanem, bravo.
अरे कैसी हो तुम गुलीस, तुम ये ब्रावो पे अपलोड नहीं कर सकती हो। This is terrible bravo.
मैंने टाइटल और विजुअल्स बराबर से चेक किए थे, पर फिर भी।
पर क्या सनेम, पर अब हम फंस गए हैं इस बिजनेस में बुरी तरह से। ये पर वर्ड बहुत अननेसेसरी है। कल ये बिलबोर्ड्स हर जगह लगने वाले थे, अब क्या होगा? हम इसके साथ अब क्या करें? शायद हम इसे गिफ्ट रैप कर सकते हैं, हाँ, या नोटबुक्स पर कवर लगा सकते हैं, या हम इसे ऐसे ही ऑफिस में कहीं चिपका देते हैं, वो सही रहेगा। या फिर इन्हें उठाकर डस्टबिन में फेंक दे। क्या करें बताओ तुम? हाँ,
मुझे नहीं पता मुझे क्या कहना चाहिए। I am sorry.
मैं भी तो यही कह रही हूँ सनम कि जिसे रिस्पॉन्सिबिलिटी मिली है उसे अगर कुछ बोला ही नहीं आता तो क्या मतलब है उसका।
डेरन बस करो।
ये मेरे लिए था?
हाँ बिल्कुल तुम्हारे लिए था, क्योंकि तुम कुछ पॉजिटिव आइडिया नहीं दे रही हो जिससे हम सोल्यूशन ढूंढ सकें, राइट? फिलहाल हमें सोल्यूशन पर फोकस करना है। ओके, तो हम एक काम करते हैं, सनम को एक और रिस्पॉन्सिबिलिटी दे देते हैं, ठीक है सनम?
Very nice. आप ऐसा क्यों नहीं करते, इसे एक गिफ्ट भी दे दो।
क्या तुम मुझे बोलने दोगी प्लीज डैरन? हाँ चुप हो जाओगी 2 मिनट के लिए, मैं रिक्वेस्ट कर रहा हूँ, एक सेकेंड रुक जाओ बस। हम कल सुबह तक सारे काम करेंगे और तुम अपनी गलती को रेक्टिफाई करोगी, ऑलराइट?
मिस्टर जॉन।
मैं सबसे जरूरी चीज का ख्याल रखूंगा। मैं प्रिंटिंग मशीन वालों को कॉल करके सोल्यूशन निकालूंगा, उनसे पूछूंगा कि ऐसे में क्या किया जा सकता है, तो मुझे भी थोड़ा वक्त लगेगा, ओके? तो इरिटेट नहीं होते हैं और काम पर ध्यान देते हैं। तो एक काम करते हैं, सब बोर हो गए रहेंगे तो सब अपना सामान पैक करो, मेरे घर जा रहे हैं, हम इस प्रोजेक्ट पर मेरे घर पे काम करेंगे।
हाँ सनम, तुमने तुम्हारे फ्रेंड्स की जिंदगी का कीमती वक्त खा लिया। इतनी अच्छी बात है ना सनम, क्यों? ब्रावो।
वहां खाने से बेहतर है कि यहाँ आके मेरी मदद करो।
मैं भी नहीं कर सकती मेफकिबे, मैं अभी अभी मैनिक्योर करवा के आई हूँ।
ओह गॉड,
सुनो, तुम्हारी बेटियां कहाँ हैं? अभी तक घर पर नहीं आई क्या? इतनी देर हो गई है। तुम्हें क्या लगता है वो दोनों उन आदमियों के साथ होगी?
तुम ऐसी उल्टी सीधी बातें क्यों करती रहती हो? वो काम करने वाली लड़कियां हैं, ऑफिस में काम होगा।
सच में कुछ भी? क्या हमने उन्हें साथ में लाइब्रेरी के ओपनिंग सेरेमनी में नहीं देखा था? ओहो, कैसे एक दूसरे की आंखों में आंखें मिलाकर बात कर रहे थे।
हाँ हमने देखा, और तुम्हारी मदद से पूरी दुनिया को पता चल गया है।
नहीं, मैंने किसी को नहीं कहा। कुछ भी कहोगी क्या तुम? कैसी हो तुम? हाँ, पर उनके पास तो, सच कहूँ तो उनके पास एंगेजमेंट रिंग भी नहीं थी। शायद उनके पास अब होगी भी नहीं। भला वो तुम्हें क्यों बताएंगे? तुम्हें याद है? अरे मुचकन की बेटी, उसने भी यही किया था। उसने चुपचाप शादी कर ली थी, याद है तुम्हें? मोहल्ले में फैल गया था।
मेलिहा, तुम ऐसी बातें करना बंद करोगी?
मुझे लगता है कि अब लैला और इमरे एक नए कपल बन गए हैं, जैसे कि उस दिन वो दोनों एक साथ थे। और मिस्टर जान यहाँ आते ही रहते हैं, बताओ क्यों? किस लिए आते हैं?
किस लिए?
सनेम के लिए। और क्यों आएंगे वो भला? वो चाहता है कि सनेम के लिए तुम उसे पहले ही एक्सेप्ट कर लो। वो एक दिन तुम्हारे पास आके कहेंगे कि हमने तो शादी कर ली है और हमें आपका आशीर्वाद चाहिए।
आजकल के बच्चे तो ऐसे ही होते हैं, कब वो हमसे मुंह मोड़ के चले जाए कुछ पता ही नहीं चलता। कैसे बच्चे हो गए हैं आजकल के। देखो तो, तुम्हें याद है ना वो रागिब की बेटी, उसने भी यही किया था। एक दिन घर लौटी और कहा पापा मैंने शादी कर ली है, और ये सुन के उसके पापा हार्ट अटैक से मरते मरते बचे। अच्छा हुआ वो मरे नहीं, वरना क्या होता पता नहीं।
मेलिहात, तुम्हारी वजह से मुझे हार्ट अटैक आ जाएगा।
ऐसा क्यों कह रही हो मैफकिबे, ये तो अच्छी बात है, तुम्हारे दोनों दामाद अच्छे हैं। तुम्हारी छोटी सी दुकान बहुत बड़ी हो जाएगी।
क्यों?
हाँ क्यों? फिर तुम्हें किराने की दुकान क्यों चाहिए? तुम तो आसानी से मॉल की मालकिन बन सकती हो।
मेलिहात, तुम्हारी बातें सुन के मुझे बहुत ज्यादा स्ट्रेस हो रहा है।
नहीं, निराश मत हो मेफकिबे, तुम्हारे यहाँ तो दो दो शादियां हैं। हाँ यही बेहतर है। तुम स्ट्रेस क्यों लेती हो? मुझे समझ नहीं आता। स्ट्रेस मत लो, वरना स्ट्रेस लेते हुए तुम्हारा।
मेलिहात, थोड़ी देर चुप बैठो प्लीज।
ओहो चुप रहूं? मैं जानती हूँ तुम्हारी दोनों बच्चियां जो है ना, वो अभी भी उन लड़कों के पीछे पड़ी हैं। इन सब की शुरुआत कैसे हुई तुम्हें तो कुछ पता ही नहीं है। मैं तुम्हें बताती हूँ।
और क्या क्या हुआ मेरे भाई, मुझे बताओ ना डिटेल में। ज्यादा कुछ खास नहीं हुआ, एक छोटा सा अपीयरेंस था। एक बात ध्यान रखो, रोल छोटा हो या बड़ा इससे फर्क नहीं पड़ता, ये तुम्हारे करियर की शुरुआत है। तुम देखना तुम्हें जल्दी अवार्ड्स भी मिलेंगे, मुझे यकीन है। <laughs> सिक्योरिटी गार्ड का रोल था, मैं कुछ बोल भी नहीं पाया उसमें। ऐसे कैसे कुछ नहीं कहा तुमने? तुम्हें कुछ ना कुछ तो बोलना चाहिए था। कुछ भी बोल देते कुछ नहीं होता यार, अपने मन से डायलॉग्स बना देते, अगर उन्हें नहीं अच्छा लगता तो वो कट कर देते। मुझे तुम्हारे साथ होना चाहिए था, मैं तुम्हें मोटिवेट तो करता कम से कम। कैमरामैन के पीछे खड़े होकर मैं तुम्हारी अच्छे से हेल्प कर देता। पता मैं क्या करता, पीछे से प्रॉम्प्ट करता तुम्हें। हाँ, पर उन्हें बिना डायलॉग वाला ही शॉट चाहिए था। ठीक है, पर मेरा विजन उन लोगों से काफी बड़ा है। मैं तुम्हें सितारों को छूता हुआ देखना चाहता हूँ। वैसे तुम्हारा मेकअप कितना अच्छा हुआ है, एकदम रियल फील दे रहा है, हरा नीला। लाओ मुझे छूने दो। तुम्हें तो दर्द भी हो रहा है। कितने परफेक्ट एक्टर हो यार। अगली बार ना हीरो के रोल के लिए ऑडिशन देना, पूरी इंडस्ट्री में छा जाओगे तुम। ऐसे पेंगुइन की तरह क्यों चल रही हो? इस ट्रे में क्या है, बर्फी है ना?
<laughs> पकड़ो इसे।
तुम्हें क्या हो गया है बताओगी मुझे?
मैंने कुछ ज्यादा ही एक्सरसाइज कर ली।
क्या बात कर रही हो तुमने? एक्सरसाइज की बात हजम नहीं हो रही है। <laughs>
<laughs> जाओ इधर से दफा हो जाओ। जाओ अंदर जाकर चाय लेकर आओ मेरे लिए। चाय पीकर शायद मेरी थकान दूर हो जाए।
वैसे एक बात कहना चाहूंगा तुम्हें, एक्सरसाइज करने वाले कभी कंप्लेंट नहीं करते। हम यहाँ उस्मान के करियर की बातें कर रहे हैं। मैं जाके चाय लेके आता हूँ, उसके बाद हम हमारी बात कंटिन्यू करेंगे, ठीक है? हाँ, चाय पीने का मन कर रहा है।
अरे तुम वो ट्रे कहाँ लेकर जा रहे हो? वो पॉट इधर लाओ। ये भी ना एक नंबर का नमूना है।
मैंने सिलेक्ट की हुई चीज आप क्यों नहीं पसंद करते मिस्टर जान?
सनम मुझे नहीं पसंद आया।
ठीक है, एक्सक्यूज मी।
ओहो,
Hello mom.
बेटा, जब वापस आओगी ना तो दही का पैकेट ले आना।
मॉम मुझे माफ कर दीजिए, मैं आपको बताना भूल गई। आज हम बहुत बिजी है तो शायद हम यहाँ सुबह तक रुक सकते हैं।
सुबह तक मतलब?
मतलब सुबह तक नहीं, पर काम करते करते देर हो जाएगी हमें।
हाँ, जैसे पहले देर हुई थी वैसे।
शायद उससे भी ज्यादा लेट। हम अभी काम कर रहे हैं मिस्टर जान के घर।
मिस्टर जान के घर पे हो?
हाँ, मेरे साथ लैला भी है। आज हमने काम में बहुत गड़बड़ कर दी थी मॉम, इसीलिए बहुत बड़ा इशू हो गया है और इसे हम जब सॉल्व कर देंगे मैं घर आ जाऊंगी। आप चिंता मत कीजिए। अब मुझे काम है मॉम, मैं फोन रखती हूँ।
अच्छा सुनो, जल्दी से वहाँ का एड्रेस भेजो।
एड्रेस? आपको एड्रेस क्यों चाहिए?
मुझे चाहिए बस, तुम्हारी माँ होने के नाते मुझे इतना हक बनता है ना कि मैं जानूं। मुझे ये पता होना चाहिए कि मेरी बेटियां सेफ हैं, इसलिए मांग रही हूँ। चलो अब जल्दी से एड्रेस भेजो।
ठीक है मॉम, ठीक है।
मिस्टर जान के घर पर है। शायद मेरी हाथ सही कह रही थी, मुझे भी सही लग रहा है। तुम्हें क्या लगता है तुम अपनी माँ को धोखा दे दोगी और मैं मान जाऊंगी? ऐसा नहीं होगा, बिल्कुल नहीं। देखती जाओ अब तुम, मैं तुम्हारी माँ हूँ। आज तुम्हें पता चल जाएगा कि तुम्हारी माँ क्या चीज है।
मैं देखती हूँ, मैं देखती हूँ।
हाँ ठीक है।
क्या मिस्टर जान?
क्या उसने कुछ कहा?
ओह गॉड। Mom,
Sanem,
mom आप यहाँ क्या कर रही हैं?
यहाँ कोई स्लीपर है क्या?
मॉम आप, आपके जूते। मॉम आप स्लीपर?
जूते निकाल रही हूँ। तो सब काम कर रहे हैं।
मॉम आपको यहाँ आने की क्या जरूरत थी?
मैं भी चलकर देखूं कैसा काम हो रहा है।
मॉम, मॉम ये सब क्या है?
क्या हो रहा है?
मॉम, मॉम, मेरी मॉम।
आप सब यहाँ पर काम कर रहे हैं।
Mrs Mevkibe,
hello, कैसे हो?
Hello, hello.
Hello.
hello, welcome.
Thank you mister Can. मुझे सैनम ने कहा कि आप सब लोग देर रात तक काम करने वाले हैं तो मैं आ गई।
हाँ, आपको क्या लगा?
नहीं नहीं, मैंने ऐसा नहीं सोचा।
ओके।
वो क्या है कि सब लेट तक काम करेंगे ऐसा कहा सैनम ने।
हाँ, एक्चुअली एक बहुत ही अर्जेंट वर्क बाकी रह गया है जो हमें खत्म करना ही है आज।
और अनफॉर्चुनेटली ये सब सनम की वजह से हुआ है। हमें अब रात तक काम करना पड़ रहा है। अरे मैं ये नहीं खाती हूँ।
लो खाओ, भूख लगी होगी ना, इतनी मेहनत करती हूँ।
रुकिए, अरे मुझे नहीं खाना।
और खाओ और खाओ, खा लो खा लो, अच्छा लगेगा, खाओ।
मुझे वाकई बहुत भूख लगी है। If you don't mind, क्या मैं भी खा सकता हूँ? Thank you so much.
मुझे पता था कि तुम्हें भूख लगी होगी, पूरी रात काम करते हो ना, इसलिए मैं खाना लेकर आ गई।
अरे
अरे क्या बात है, बहुत
हाँ लो
वाह, स्टफिंग ब्रेड
बढ़िया, चलो खाते हैं।
लो, खाओ खाओ
हाँ टूट
प्लीज, मुझे भी खाना है।
बच्चों खाओ।
पड़ो। अरे नहीं, हाँ, कपड़े धोना इतना मुश्किल थोड़ी होता है। हाँ, मैं क्या तुम भी, मैं कर सकता हूँ। रंगीन कपड़े बाहर, सफेद कपड़े अंदर। तुम तो बात को बढ़ा रही हो, ये तो बस एक बच्चे का खेल है। ये क्या है? रंगीन है या सफेद है? इसे साइड में रख देता हूँ, बाद में देखता हूँ।
लाओ ये मुझे दे दो। परफेक्ट।
मॉम आई है।
मुझे लगा ही था, पर ऐसा कैसे हो गया? वो यहाँ क्या कर रही हैं?
वो स्टफ्ड ग्रेप लीव्स लाई।
अरे वाह, स्टफ्ड ग्रेप लीव्स।
हाँ मिस्टर एमरे, मेरी मॉम तो ऐसी ही हैं।
मैंने उनसे कहा कि हम देर रात तक काम करने वाले हैं, इसलिए वो इंस्पेक्शन करने आ गई।
मैं थोड़ा रेस्ट करती हूँ, इतना बन गया है। आप ये रख लीजिए, मैं जाती हूँ। तब तक मैं बाहर लेकर जाती हूँ इसे, आप बना लीजिए। और आप यहीं रहिए, मैं यूं गई और यूं आई, ठीक है?
अरे वाह, कितना टेस्टी
आराम से खाओ।
बहुत बढ़िया,
मजा आ गया।
और ले लो, और ले लो।
चार और खाने
मिस्टर जान, आप और नहीं लेंगे?
नहीं, मेरे पास है।
नहीं।
Thank you.
और लो ना बेटा।
हाँ।
तुम नहीं देखो।
मॉम, आप यहाँ क्या कर रही हैं? आप यहाँ आखिर क्यों आई हैं?
मुझे लगा तुम्हें भूख लगी होगी, इसलिए ले आई। तुम मुझसे चिढ़ क्यों रही हो? कहीं ऐसा तो नहीं कि मुझसे कुछ छिपा रही हो? बताओ।
ओह my God mom, आप ऐसा कैसे कह सकती हैं? हम यहाँ काम कर रहे थे और फिर मिस्टर जान ने थोड़े चेंज के लिए हमें यहाँ बुलाया था। वो कितने अच्छे बॉस है, आपको दिखाई नहीं देता क्या?
ये बताओ मिस्टर एमरे कहाँ है?
मॉम, मुझे नहीं पता, मैं यहाँ काम कर रही थी, होंगे कहीं आसपास, मैं उनके पीछे पीछे नहीं रहती हूँ।
ठीक है, अच्छी बात है, जाओ काम करो, डिस्टर्ब नहीं करूंगी। मैं तुम दोनों को उस कोने में बैठकर देखती रहूंगी और कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, शांति से काम करो। मैं यहाँ बहुत कंफर्टेबल हूँ, मैं यहीं बैठूंगी। अगर आपको कोई एडवाइस चाहिए हो तो मुझसे कोई पूछ सकता है, मैं बता सकती हूँ।
मिसेस मेवकीबे, congratulations.
Thank you mister Emre. देखने दो मुझे। Very good. तुम क्या कर रहे हो? रंग तो बहुत अच्छे लग रहे हैं।
हाँ, मैंने डिफरेंट कलर्स यूज किए हैं, कलरिंग एक कला है, तो कैंपेन के लिए मैंने ये चुना है। कौन सा बेहतर रहेगा मिसेस मेवकीबे, क्या राय है आपकी?
इसे बंद कर देता हूँ, ये ठीक रहेगा। अब हम इसमें डिटर्जेंट डाल देते हैं और इसे ऑन करते हैं। 3 बक्से हैं, किसमें डालूं? 2 में डाल देता हूँ मैं, अच्छा रहेगा। हाँ, ये क्या है? ये कंडीशनर है। हाँ, बहुत बढ़िया खुशबू है। ये कंडीशनर हो गया, इसे डाल देता हूँ।
बस बहुत हो गया, थोड़ा डाल ही देता हूँ। <laughs> अच्छा है, ये हुई ना बात। अब इसे 90 डिग्री पर सेट कर देता हूँ। खत्म। देख लेना मिसेस मेवकिबे, मैं क्या कर सकता हूँ, देख लेना। ये काफी अच्छी खुशबू आएगी। <laughs>
मुझे लगता है कि ग्रीन अच्छा है। हाँ यही अच्छा है।
ग्रीन अच्छा है?
हाँ।
ग्रीन अच्छा है, ठीक है।
ये ग्रीन थोड़ा ब्राइट है, जैसे पत्तियों का कलर होता है ना वैसा।
बत्तख के पंख और ग्रीन?
नहीं, फ्रेश ग्रेप्स लीव होती है ना वैसा कलर, जो गर्म पानी में डालने से पहले जैसा हो जाता है, थोड़ा सा डार्क हो जाता है वैसा।
ओके, ये सही है?
नहीं नहीं, ये ऐसा नहीं होता है। ये तो ग्रीन चीज मोल्ड ग्रीन कलर है, दिखाई नहीं दे रहा तुम्हें? जैसे लाइट, थोड़ा सा लाइट करो ना, इतना डार्क नहीं।
मॉम आप यहाँ पर क्या कर रही हैं? प्लीज अंदर चलिए ना, प्लीज चलिए।
थोड़ी देर रुको ना। तुम्हें पता है छोटी छोटी मिर्ची जो होती है, जो बाजार से हम खरीदते हैं, थोड़ी सी डार्क कलर की होती है।
गांव की मिर्ची, ओके। अब ठीक है?
हाँ ये सही है।
कब से मॉम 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 किए जा रही हो, हम काम कर रहे हैं लैला।
मैं तुम्हें बता रही हूँ जेजे, ये बहुत अच्छा है। तुम्हें कैसा लग रहा है ये बताओ तुम।
बहुत अच्छा, मुझे तो बहुत अच्छा लगा
सच में। तुम्हारा काम वाकई बहुत हार्ड है। टोक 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 लैपटॉप में पूरा दिन लगे रहते हो, बहुत मुश्किल काम है।
यही तो हमारा काम है।
बहुत अच्छे, हमारा जॉब बहुत मुश्किल है, तो कंसंट्रेशन के साथ काम करने दीजिए। चलिए मॉम जल्दी चलिए, चलिए चलिए।
नहीं नहीं नहीं, मुझे यहाँ बहुत अच्छा लग रहा है, मैं तुम्हारे साथ ही जाऊंगी, मैं यहाँ ठीक हूँ सच में।
पर मॉम मेरा काम हो गया है, आप देख रहे हैं ना वो सब लोग काम कर रहे हैं। प्लीज यहाँ से चलिए, उन लोगों को डिस्टर्ब हो रहा है। प्लीज आप चलिए मेरे साथ, मैंने आपको कहा ना, चलिए।
ठीक है चलो चलते हैं।
कम ऑन। हाँ ठीक है चलिए।
सनम कहाँ है?
सनेम चलो हम जा रहे हैं, ठीक है?
हाँ हाँ हाँ,
सनम तुम नहीं आ रही हो क्या?
अच्छा आप लोग जा रहे हैं तो ठीक है, फिर मिलते हैं। मैं अपना काम पूरा करके आती हूँ। मैंने गलती की है तो मैं इसे दोहराना नहीं चाहती, इसीलिए काम पूरा करके आती
ये अच्छी बात है, दिन रात काम करना चाहिए, मेहनत करनी चाहिए, लेकिन सब लोग घर जा रहे हैं और तुम यहाँ अकेले बैठकर काम करोगी।
हूँ।
मिसेस मेवकी मैं भी यही हूँ, you don't worry, मैं उसे घर ड्रॉप कर दूंगा। ओके, आप फिक्र मत करो।
देखा कितने समझदार बॉस है, मेरा मतलब जिम्मेदार है। आपको नहीं लगता कि इन्हें अप्रिशिएट करना चाहिए? लगता है ना? Thank you so much mister Jan. मेरा नसीब बहुत अच्छा है कि मुझे आपके जैसे इतने समझदार बॉस मिले हैं।
My pleasure सनम। असल में मैं लकी हूँ कि मुझे तुम्हारे साथ काम करने मिल रहा है। तुम नहीं होती तो पता नहीं कंपनी का क्या होता।
ओह, आप मेरी कुछ ज्यादा ही तारीफ करते हैं।
Okay then, good night Mrs Mevkibe.
Good night mister Jan, काम करो, अच्छे से काम करो।
<laughs> Come on mom, come on.
okay mom चलिए, अब जल्दी चलिए।
मुझे एक बात बताओ, तुम दोनों यहाँ अकेले रहने वाले हो?
मॉम, आप ऐसा कैसे कह सकती है? आप ऐसा कैसे कह सकती है मॉम? यहाँ पर डेरन है, जेजे है। लैला, आप तुम ही बताओ इन्हें हमारी कंपनी की पॉलिसीज के बारे में।
मॉम हम ऐसे ही काम करते हैं, आपका एटीट्यूड चेंज कैसे हो गया मुझे समझ नहीं आ रहा।
ओह गॉड, मुझसे इस तरह बात मत करो, लेट मत होना तुम। और प्लेट को धोकर लेकर आना, ऐसे ही मत ले आना।
चलिए जल्दी चलिए। उफ, चलिए जल्दी चलिए, आप क्या कर रही हैं?
तुम चुप रहो, चलो।
तुम ऐसा अब क्यों कर रही हो? मैंने तो तुम्हें दुनिया का सबसे अच्छा डिटर्जेंट दिया था। मैंने सफेद कपड़े और रंगीन कपड़े भी अलग किए थे। मैंने तब जाकर ही मशीन स्टार्ट की। क्या तुम मुझसे नाराज हो क्या? मैंने अब क्या कर दिया ऐसे? ये फोम बाहर क्यों आया हुआ है?
डैड, आपने इतना डिटर्जेंट क्यों डाला?
लेला, मैं तुम जैसे कपड़े धोती हो वैसे मैंने कॉपी करने की कोशिश की, सब सही से किया। मैंने डिटर्जेंट डाला, कपड़े जैसे तुमने कहा था वैसे किया, फिर भी ये देखो कैसे हो गया ये।
आपने इतना डिटर्जेंट डाला इसीलिए ऐसा हो रहा है डैड। ये क्या किया आपने?
लैला रुको, अगर वो काम कर रहे हैं तो उन्हें काम करने दो, तुम क्यों जा रही हो? काम करने दो उन्हें।
पर मॉम।
जाने दो, जाने दो। ये तो काफी आसानी से चलने वाली मशीन है। आदमियों ने तो बनाई है मशीन, हम खुद का ख्याल खुद रख सकते हैं। हाँ।
अच्छा, ये वॉशिंग मशीन आदमियों ने बनाई है ऐसा कह रहे हैं आप?
हाँ
तो ठीक है, फिर आप अपनी लॉन्ड्री खुद कीजिए, हम ऊपर जा रहे हैं। चलिए मॉम, हम ऊपर चलते हैं। बाय डैड, अपना काम कीजिए।
हाँ ठीक है, ठीक है, जाओ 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 जाओ। हाँ हाँ। ये अभी भी फोम क्यों आ रहा है बाहर? कुछ ज्यादा ही हो रहा है अब तो। क्या करूं समझ में नहीं आ रहा है मेरे। कैसे बंद करूं तुझे, कैसे साफ करूं? मैं क्या मैं
ठीक है, ये फॉन्ट अच्छा रहेगा और ये स्लाइड।
व्हाट्सअप, कैसा चल रहा है?
हाँ गुड। मैं कलर्स चेक कर रही थी, मैं नहीं चाहती कि ड्राफ्ट से कलर डिफरेंट रहे।
कोई कंफ्यूजन हो तो बताना, मैं हेल्प कर दूंगा। No problem.
Thanks.
तो तुम लिख रही हो?
हाँ लिख रही हूँ।
A for Amor,
मेरे लिए एंजाइटी है।
Amor is better. लिख लो।
<clears throat> मैंने लिख दिया।
C for caring,
जे से,
caring,
जे से,
C से।
हाँ मैंने लिख दिया।
N stands for noble.
अचानक गर्मी पड़ गई, शायद मुझे ये नहीं पहनना चाहिए था।
रहने दो, उसे निकालो मत।
मैंने एन लिखा है।
लिख लिया ना? 3,
हाँ लिखा है। 3, ये कैसा है?
a direct one, एक आइडल नंबर 1।
खाली चाहिए।
सिर्फ एक ही नंबर चाहिए, राइट?
हाँ समझ गई, पहले कोडिंग करती थी नंबर्स। 3, ठीक है 3। हाँ
815 कैसा रहेगा?
8 815। That was very quick.
हो गया।
हो गया इतनी जल्दी?
क्या तुम थक गई हो?
जब मैं आपके साथ होती हूँ तो कभी नहीं थकती।
ठीक है, तो प्रेजेंटेशन पे काम करते हैं। वो प्रेजेंटेशन जो लॉन्च में रहेगा उस पर थोड़ा टाइम स्पेंड करते हैं, क्योंकि वो तुम करने वाली हो, राइट?
क्या?
हाँ,
पर वो मैं कैसे करूंगी?
बिल्कुल तुम ही करोगी।
पर मैं करूंगी क्या और कहूंगी क्या?
तुम कर सकती हो, तुमने ही कैंपेन डिजाइन किया, you know it all.
Alright,
Alright,
yes alright,
चलो स्टार्ट करते हैं, ज्यादा देर हो जाएगी तो तुम्हारी मॉम फिर से आ जाएंगी।
ठीक है।
तुम प्रेजेंटेशन फाइल को लेकर स्टार्ट कर सकती हो,
हाँ हाँ, मुझे पता है वो कैसे करना है। मैं कल के लिए बहुत एक्साइटेड हूँ और मुझे उम्मीद है कि सब परफेक्ट होगा।
तुम कर लोगी, don't worry.
Okay, मुझे लगता है हमारा काम हो गया है। जेजे और गुलीस जाओ, जाकर आराम करो।
क्या अब हम चलें?
चलो सनम, तुम्हारी मॉम तुम्हारी फिक्र कर रही होंगी, चलो।
ठीक है, हम जा रहे हैं। हाँ हाँ, हम जा रहे हैं ना। चलो मैं अपना सामान ले लेती हूँ। अरे मैं तो इसे भूल ही गई थी।
Okay, मैं आता हूं, तुम्हें घर ड्रॉप कर दूंगा।
सच में?
हाँ,
Okay, I am waiting.
Laila,
Thank you so much mister Emre.
you are looking beautiful.
हाँ ठीक है, चलिए।
you looking beautiful,
Thank you. आप भी बहुत हैंडसम लग रहे हैं।
सच में।
कैसी हैं?
Hi, how are you?
Fine. How are you?
जान, आपने देखा कौन आया है?
देखा, और मुझे कोई इंटरेस्ट नहीं है।
उसकी हिम्मत कैसे हुई यहाँ आने की? एक नंबर की बेशर्म है।
Let me explain you honey. मैं यहाँ फैब्रिक की रिप्रेजेंटेटिव बनकर आई हूँ। मैंने सारे डॉक्यूमेंट्स तुम्हारे बॉस को दे दिए हैं, है ना जान?
चलो एक बार फिर से चीजों को क्रॉस चेक कर लेते हैं। हमें उसमें और कोई मिस्टेक्स नहीं चाहिए, राइट?
हाँ, आप सही कह रहे हैं।
मुझे नहीं चाहिए, thank you. हमें हमारी कंपनी को और ऊंचाइयों पर लेकर जाना है। मैं तुम्हारे लिए एक मोटिवेशनल स्पीच लिख कर दूंगा।
हाँ अच्छा ठीक है।
हाँ, वो बहुत जरूरी है।
अरे वो तो आया ना। ओह देखो तो उसे, क्या बात है। हाँ? क्या हुआ?
Ayhan,
hello,
hello.
हाँ ठीक है चलो।
मुझे यहाँ बुलाने के लिए thank you.
दोनों का चक्कर चल रहा है ऐसे लग रहा है।
मैं सच में आज बहुत खुश हूँ यहाँ आकर।
आ जाओ।
Oh my pleasure.
क्या हुआ? तुम मुझे ऐसे क्यों देख रहे हो? क्या मैं अजीब लग रही हूँ?
नहीं नहीं, तुम बहुत अलग दिख रही हो। तुम एक वुमन लग रही हो।
वुमन लग रही हूँ? तो इसके पहले क्या मैं तुम्हें एक आदमी लगती थी?
नहीं नहीं, मेरा वैसा मतलब नहीं था। मेरा मतलब था तुम बहुत ज्यादा खूबसूरत दिख रही हो, बहुत खूबसूरत।
<laughs> Thank you, तुम भी बहुत स्मार्ट लग रहे हो, काफी हैंडसम लग रहे हो।
क्या सच में? मैं खुद के कपड़े खुद डिजाइन करता हूँ।
रियली?
हाँ।
सच में? अच्छा, ये तुम्हारी बेल्ट, मुझे इसका स्टाइल बहुत पसंद आया और ये तुम्हारा जैकेट का फैब्रिक भी बहुत अच्छा है।
<clears throat> Ayhan, हम कुछ ज्यादा ही क्लोज आ गए हैं, यहाँ आसपास लोग देख रहे हैं।
हाँ, I am so sorry, शायद मेरी रिंग नीचे गिर गई।
हाँ।
ओह, मेरा सर।
आयहान, मैं एक जेंटलमैन बनने की कोशिश कर रहा हूँ, तुम क्यों नीचे झुक रही हो? मैं हूं ना, मुझे करने दो।
<laughs> क्या तुम सच में एक जेंटलमैन बनने की कोशिश कर रहे थे?
और नहीं तो क्या।
<laughs> क्या हुआ?
अकड़ गया,
क्या अकड़ गया? क्या हुआ तुम्हें?
मैं अकड़ गया हूँ।
तो अब मैं क्या करूं?
रुको, पहले मुझे तुम्हारी रिंग वापस देने दो।
हाँ? जी जी।
जी जी, तुम कितने स्वीट हो। मुझे बहुत एक्साइटमेंट हो रही है। मैं दुनिया का सबसे अच्छा नजारा देख रही हूँ। मुझे बेहद खुशी हो रही है।
मिस डेरन, आप गलत सोच रही हैं, ऐसा कुछ नहीं है।
हाँ हाँ, आप गलत सोच रही हैं, ऐसा कुछ नहीं है। अरे शर्माने की कोई जरूरत नहीं। तुम्हें पता है मैं प्यार के लिए बहुत रिस्पेक्ट करती हूँ। हाँ?
इस रिंग ने तो मेरा फ्रॉड बना दिया है। बिल्कुल एक हॉबिट लग रहा हूं मैं इस वक्त।
तुम नीचे झुके वो रिंग लेने के लिए ऐसा लगा जैसे ये कोई प्रपोजल है, जैसे प्रपोजल होता है, है ना? बिल्कुल वैसा। <laughs> जी जी, कम ऑन तुम अभी प्रपोज करोगे?
कम ऑन किस लिए मिस डेरन?
चलो जल्दी करो।
मिस डेरन, मैंने आपको बताया ना, आपको गलतफहमी हुई है, ऐसा कुछ नहीं है।
जी जी, किसी लड़की को इतना ज्यादा वेट कराना अच्छी बात नहीं। चलो करो अभी। तुम ठीक हो ना?
मैं ठीक हूँ। तुम मेरे साथ डांस करोगी आयहान?
<laughs> मैंने अभी दुनिया का सबसे अच्छा मोमेंट देखा। मैं तुम्हें अकेला छोड़ देती हूँ। खुश रहो हमेशा। पर कौन सा डांस? यहाँ तो कोई म्यूजिक भी नहीं है।
म्यूजिक के साथ तो सभी डांस करते हैं।
<laughs> जी जी, तुम्हें पता है ये हमारा साथ में पहला डांस है।
जानता हूँ।
जी जी, अब क्या हुआ?
फिर से अकड़ गया।
फिर से अकड़ गए?
मिस डेरन को जल्दी बुलाओ, जब वो मुझ पर चिल्लाती है मैं ठीक हो जाता हूँ।
ठीक है। मिस डेरन,
बुलाओ उसे, जल्दी बुलाओ,
मिस डेरन।
जल्दी बुलाओ। इस ऑकवर्ड पोजीशन का क्या करूं? शाहरुख खान पहले आप।
आप एक बिना एक्सपीरियंस वाले अनाउंसर को क्या सलाह देंगे?
खुद पे हमेशा भरोसा रखो और अपना फोकस कभी लूज मत करना, और भूलो मत कि तुम्हें सबसे ज्यादा इंफॉर्मेशन है। ये प्रोजेक्ट बस तुम्हारे ही खूबसूरत दिमाग और दिल से आया है, राइट? तो तुम्हें अच्छे से पता है कि इसमें क्या है और क्या नहीं है।
Okay, I understand.
Hey mister John, मैं आपको मिस्टर मकीनो से मिलवाती हूँ।
Hello Mister Mackinnon, nice to meet you.
It's my pleasure.
अरे आपको टर्किश आती है?
हाँ, मैंने टर्की में कुछ दिन बिताए हैं।
मैंने भी।
Sanem हमारे इस प्रोजेक्ट के क्रिएटिव डायरेक्टर हैं।
Nice to meet you.
वैसे मिस्टर मकीनो ने एक पार्टी अरेंज की है, लॉन्च के बाद वो चाहते हैं कि हम वहाँ पे मौजूद रहें।
हाँ सच में, हम आने का ट्राई करेंगे।
नहीं नहीं, आप जाइए, हम इसी बहाने हमारी सक्सेस सेलिब्रेट कर लेंगे।
Okay, I will be there.
मुझे बहुत खुशी होगी।
मैं भी आ सकती हूँ, पर पहले मुझे प्रेजेंटेशन खत्म करना है। जान ने मुझे अपॉइंट किया है, मेरे दोस्त जान ने।
जान, मैं यही हूँ।
ओके, चलो ड्रिंक लेते हैं।
आइए चलिए।
ऑलराइट, ठीक है, मैं तुम्हें कॉल करूंगा। Okay okay okay. Eileen, तुम यहाँ क्या कर रही हो? तुम्हें किसी ने देख लिया तो? मैंने कहा था ना कि कोई जरूरी बात होगी तो मुझे मैसेज करना।
एमरे, मुझे तुम्हारे इस गेम से अब नफरत होने लगी है, समझे? मैं तो ये भी नहीं जानती कि तुम कौन सा गेम खेल रहे हो।
कौन सा खेल? तुम किस बारे में बात कर रही हो? हाँ
तुम अच्छे से जानते हो कि लैला के साथ क्या चल रहा है एमरे। मैंने देखा तुम उसे कैसे देख रहे थे।
Eileen, please stop it. तुम अपनी जेलेसी की वजह से सब कुछ बर्बाद कर दोगे, तुम्हें पता है ना?
Emre, please don't waste your time. मैं तुम्हें अच्छे से जानती हूँ, तुम्हारे साथ इतने सालों से जो हूँ। But be careful about Laila, okay?
फिलहाल मेरा पूरा फोकस जान और सनेम पर है। मुझ पर नजर रखने के बजाय अच्छा ये होगा कि तुम उन पर नजर रखो। समझ गई तुम? हमारा फ्यूचर रिस्क में मत डालो, ठीक है?
Compass is actually focused on returning to the नहीं, ऐसा तो नहीं लिखा था। क्या लिखा था? Brand compass is returning to the nature and it is। अरे यार सनेम, इतना सब याद नहीं कर पा रही तुम।
क्या हुआ सनम, ऐसे बंदरों जैसी हरकतें क्यों कर रही हो?
मुझसे स्पीच याद नहीं हो रही, कुछ ही देर में प्रेजेंटेशन है, अब क्या करूं मैं?
हाँ, पर वहां पर भी तो यही लैपटॉप तुम्हारे सामने होगा, तो टेंशन लेने की क्या बात है, उसमें देख देख के बोल देना।
हाँ होगा तो।
और कम ऑन, तुम बिना स्पीच बाहर किए माहौल जमा सकती हो। हाँ, आ जाओ आ जाओ, टेक अ डीप ब्रेथ, सब ठीक होगा।
ऐसा कह रही हो? अच्छा ठीक है चलो। वैसे सब कुछ मेरे यहाँ स्टोर है, लेकिन जब बोलने जाती हूँ तो कुछ याद नहीं आता। अगर मैंने उनके सामने फंबल कर दिया तो क्या रेप्यूटेशन रह जाएगी हमारी।
Please excuse me.
आप यही सोच रही है ना कि जान और आप एक दूसरे के लिए परफेक्ट हैं?
आप कुछ ज्यादा ही स्ट्रेट फॉरवर्ड है मिस्टर एमरे। नहीं, मैं बस किसी सोच में गुम थी।
मेरा भाई बहुत फोकस्ड इंसान है और फोकस्ड इंसानों की एक अच्छी खासियत होती है, एक बार जो ठान लेते हैं उससे नजर नहीं हटाते।
हाँ तो
सॉरी।
बिल्कुल आपकी ही तरह।
I am focused, पर देखिए जान से बात करने का वक्त ही नहीं मिलता।
ये लड़की सनीम हमें कभी अकेला ही नहीं छोड़ती, हमेशा जान के आसपास होती है।
आप फिक्र मत कीजिए, वो ज्यादा दिन जान के पास नहीं रह पाएगी।
लेडीज एंड जेंटलमैन, यहाँ आने के लिए आप सबका thanks. तो आइए शुरू करते हैं आज का इवेंट और बुलाते हैं फिक्री हरिका कंपनी की कोऑर्डिनेटर सैनम को, जो आपको आज की कैंपेन के बारे में इंफॉर्मेशन देंगी। तो स्वागत कीजिए।
इस रिसेप्शन में चार चांद लगाने के लिए आप सबको thank you. मैं आपको इस प्रोजेक्ट के बारे में बताती हूँ। सबसे पहले मैं आपको कंपास स्पोर्ट्स की खासियत बताऊंगी।
ये सब क्या हो रहा है पता नहीं।
ये स्टार्ट क्यों नहीं हुआ?
क्या हो रहा है ये सब? ध्यान से देखो सनीम।
अरे ऐसा कैसे, मैंने फाइल तो इसी में सेव की थी। It's deleted.
Computer तो ठीक काम कर रहा था ना चेचे?
हाँ मिस्टर जान, मैंने चेक किया तब सब अच्छे से तो चल रहा था।
गाइस I told you, कोई ना कोई गड़बड़ होगी, सब कुछ बिगड़ गया है।
Come on.
क्या कर रही हो?
Come on Sanem.
ठीक है। वर्ड्स कितने ऑर्डिनरी होते हैं। ओह गॉड, don't you think जो हम एक्सपीरियंस करते हैं वो हम वर्ड्स में डिस्क्राइब नहीं कर सकते। I mean nature, views, प्यार, फीलिंग्स, ये सारी बातें हम वर्ड में एक्सप्रेस नहीं कर पाते। पर एक्सप्रेस करने से पहले जरूरी है डिस्कवर करना, और इसलिए हमने ये कैंपेन उन एवरीडे डिस्कवर्स को डेडिकेट किया है।
जो कहीं भी जाकर सेटल नहीं होते पर अपनी जिंदगी की जर्नी में खुद को तलाशने निकले हैं।
क्या बात है।
और हमारा कंसेप्ट उसी पर बेस्ड है। कॉम्पास कंपनी उन डिस्कवर्स के सपनों को बढ़ावा देती है जो चाहे कितने भी तूफान आए कभी नहीं रुकते, ना ही किसी के सामने हार मानते हैं। रोजमर्रा की भागदौड़ भरी जिंदगी से कुछ पल अपने लिए चाहते हैं और इसीलिए हमारा स्लोगन है डिस्कवर योरसेल्फ।
वाह वाह, क्या बात है, वेरी गुड, वाह वाह,
बहुत अच्छे, बहुत बढ़िया,
कमाल कर दिया sir.
Congratulations Mister Chan, you have done a great job. आपकी कैंपेन से लेकर प्रेजेंटेशन सब कुछ बढ़िया था।
Thank you very much.
Congratulations Jan.
Thanks a lot.
Have a nice evening.
Thank you.
ये तारीफें तुम्हारे लिए थी। इधर आओ। You were wonderful.
Thank you so much.
After all lunch खत्म हो गया। Congratulations guys.
And thank you so much. Presentation बहुत ही अच्छा था, कमाल का था।
That's very kind of you. Thank you so much.
तो चलिए पार्टी का मजा लेते हैं।
हाँ जाएंगे, बट पहले सबको आने दीजिए फिर चलते हैं, है ना?
ओके, मैं तुम्हारा वेट करूंगी, ठीक है? आ जाना।
ओके।
मिस्टर जान।
हाँ बोलो।
आज की प्रेजेंटेशन में थोड़ी सी प्रॉब्लम आ रही है, आप एक बार चेक कर लेंगे?
अच्छा, मतलब अर्जेंटली तुम्हारे साथ?
हाँ अर्जेंटली।
ठीक है, चलो चलते हैं।
सनम, तुमने यार कर दिया। तुमने क्या गॉड, तुम स्टेज पर परफेक्ट लग रही थी।
मैं इतनी इमोशनल हो गई थी कि
तुमने जब बोलना शुरू किया मेरी आंखों में आंसू आ गए थे। मैं इतनी इमोशनल हो गई थी।
तुमने तो कमाल कर दिया सच में।
हाँ सनेम, सच में I am so proud of you. तुम ऑसम हो।
मैं तो बहुत स्ट्रेस हो गई थी जब मुझे स्क्रीन पे कुछ नहीं दिख रहा था। मैं तो हड़बड़ा गई थी, लेकिन फिर I believe in myself और स्पीच दे दी।
एक सेकंड के लिए मुझे लगा सनेम को जाके स्टेज पर सब संभालना होगा। सनेम तुमने तो सब कुछ संभाल लिया, तुमने तो कोई बेकार नौबत आने ही नहीं दी। कंग्रेचुलेशंस।
कंग्रेचुलेशंस सनेम।
गर्ल्स, हम सब पार्टी में जाकर थोड़ा एंजॉय करते हैं। Come on. हाँ ओके, मैं बस अपनी बैग लेकर आती हूँ।
अरे तुम ठीक तो हो सनम?
मैं आपकी हेल्प कर देती हूँ, आइए।
कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, मैं ठीक हूँ।
मैं आपकी हेल्प करती हूँ।
सनीम तुम ठीक तो हो ना?
ठीक है, आप प्लीज पार्टी एंजॉय कीजिए।
प्लीज मैम मुझे करने दीजिए।
अरे नहीं, मैं कर लूंगी।
मुझे आपकी हेल्प करने दीजिए मैम प्लीज।
गॉड सनीम, अपना बैग दो मुझे। चलो इधर आओ, कम ऑन। चलो।
कहाँ है वॉशरूम?
उस तरफ।
आप यही रुकिए, मैं आती हूँ।
हाँ, चलो मेरे साथ चलो, अरे जरूर नजर लग गई होगी।
ठीक है।
हाँ वही ना, सनम है ही इतनी अच्छी।
ओह, यहाँ टिश्यूज है।
I am really sorry ma'am, मुझसे गलती हो गई।
नहीं कोई बात नहीं।
मैं दाग निकालने के लिए कुछ लेकर आती हूँ। ओके?
नहीं, उसकी कोई जरूरत नहीं है।
प्लीज मैम, आती हूँ।
ठीक है, thank you.
काम हो गया।
जी ma'am.
Thank you so much.
Company को टेक ओवर करने का तुम्हारा फैसला बिल्कुल सही था जान। एजेंसी तुम्हारे बिना और तुम एजेंसी के बिना अधूरे हो। तुम्हारे पापा को तुम पर नाज होगा।
Thank you mister Hidayat. Emre और मैं यही कोशिश करती कि कंपनी प्रोग्रेस करे।
मैं एमरे से भी मिलकर आता हूँ।
ऑलराइट, सी you.
हाँ, Emre.
तो अब हम चले जान?
हाँ चलते हैं, बस सनम आ जाए है ना, उसके बाद।
ये लड़की अभी तक आई कैसे नहीं? ओह गॉड, कोई है बाहर? मैं टॉयलेट में लॉक हो गई हूँ, दरवाजा खोलो। कोई हेल्प करो, कोई है क्या बाहर? अब क्या?
जान, सनीम नहीं है तो नहीं है, वो उसके फ्रेंड्स के साथ कहीं एंजॉय कर रही होगी। आप भी एंजॉय कीजिए ना।
भाई अब हम यहाँ से चले क्या प्लीज?
हाँ
ऐसा करते हैं, तुम लोग जाओ, मैं आता हूँ। हाँ?
ये कहाँ जा रहे हैं?
जेदान, थोड़ी देर जान के लिए रुक जाते हैं ना, क्या कहती हो?
कहा था ना अपनी मन की करता है।
हाँ।
ठीक है।
ओह मिस्टर जॉन, वो तो वॉशरूम गई थी, ड्रेस पे वाइन गिरी थी ना।
एक बात बताओ, सनम कहाँ है? ओके,
ठीक है।
सनम तुम कितनी इंटेलिजेंट हो। गिर गया? ओह my God!
Excuse me, आपको पता है वॉशरूम कहाँ है?
वहां पीछे।
उस तरफ। हाँ, Thanks.
हाँ।
Okay.
क्या करूं अब? ना अंदर जा सकती हूँ ना बाहर आ सकती हूँ। कोई तो हेल्प करो, मैं ब्लॉक हो गई हूँ। क्या करूँ अब? क्या कोई है यहाँ मेरी आवाज सुन सकता है? कोई मसीहा है जो मुझे बचा सकता है?
सनम, तुम वहां क्या कर रही हो?
जान, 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 मुझे भी नहीं पता मैं यहाँ क्या कर रही हूँ, पर बाहर बाथरूम का दरवाजा लॉक है, इसीलिए मैं बाहर निकलने की कोशिश कर रही थी। तब ये खिड़की दिखी और खिड़की से बाहर निकलने की कोशिश की तो मैं यहाँ अटक गई।
हाँ, पर अगर फंस गई थी तो एक फोन कर देती, आ जाता कोई।
अरे मेरा फोन तो बैग में है और वो बैग लैला के पास है। आप मुझे इतना बुद्धू समझते हैं क्या?
अच्छा
आप ऐसे एडवाइस मुझे मत दीजिए प्लीज।
अच्छा, तुम यहाँ क्यों फंसी हो? तुम किसी से दूर तो नहीं भाग रही हो ना?
ओहो, क्या हम ऐसे ही बात करते रहेंगे या आप मेरी हेल्प भी करेंगे?
ओके ठीक है, मैं किसी को दरवाजा खोलने के लिए कहता हूँ।
अरे नहीं, मुझे कोई ऐसे नहीं देख सकता खिड़की में लटकते हुए। मैं तो आज की स्टार थी, और क्या आपने देखा है स्टार को खिड़की में लटकते हुए?
वेल नोन, तुम्हें लगता है कि तुम्हारी एक स्पीच से तुम्हारे फैंस हो गए हैं।
आप सरप्राइज क्यों हो रहे थे? लेकिन मैंने क्या प्रेजेंटेशन दिया है? बाकी सब लोग मेरी तारीफ कर रहे थे, लेकिन क्या वो लोग मुझे जानते हैं?
हाँ, ये तो तुमने बिल्कुल सही कहा। क्या प्रेजेंटेशन था, लाजवाब, कमाल का था।
हाँ,
अच्छा, मुझे ना तुमसे एक सवाल पूछना है। तुम जैसे यहाँ पर चढ़ी हो वैसे ही वापस उतर नहीं सकती क्या?
नहीं उतर सकती। जिस टेबल का सहारा लेकर मैं इस पे चढ़ी थी अब वो गिर चुका है और अब मैं लटक रही हूँ।
ओके, समझ गया। तो अब मैं तुम्हें नीचे खींचता हूँ, ठीक है? चलो आ जाओ।
ओके, आप कर पाएंगे?
हाँ, तुम्हें हर्ट भी नहीं होगा, don't worry.
ठीक है।
मुझे हम पर भरोसा है।
You ready? हाँ?
पता नहीं, <laughs> मुझे गुदगुदी हो रही है।
तो कैसे करूं बताओ?
ठीक है, एक सेकंड, एक सेकंड, पैर मूव कर रही हूँ, इसमें से निकल तो जाऊंगी ना मैं।
ओके ठीक है, आराम से। I think so. आ जाओ मेरे पास, आराम से आराम से।
जॉन, जॉन,
कोई बात नहीं, मैं हूँ। अरे अरे डर क्यों रही हो?
आ रही हूँ। अरे मैं तो फ्री हो गई।
काफी आसान था, तुम्हें लगी तो नहीं ना? It was easy.
आपने तो काफी आसानी से निकाल दिया मुझे।
तुम ठीक हो?
ठीक है, ये मेरी ड्रेस, ये तो फट गई यहाँ से और यहाँ पर दाग भी लग गया है।
ओके ओके, नो प्रॉब्लम, अभी भी अच्छी लग रही हो, बस थोड़ा सा फटा हुआ है, वो ठीक हो जाएगा, don't worry. चले यहाँ से।
ठीक है, आप जाइए, मैं पीछे से आती हूँ।
तो हम साथ क्यों नहीं जा सकते?
जान, मैं आपके साथ नहीं आ सकती। मैं तो बस एक मामूली एम्प्लॉय हूँ और उसके अलावा मैं आपकी लगती ही क्या हूँ जान।
मेरी डार्लिंग,
पर हम फ्रेंड्स।
मैं इस फ्रेंडशिप वाले गेम से तंग आ गया हूं Sanem. You are my darling, okay?
Her gün yeni bir umut, tutunup hayallerine dünü unut. Sanki kalbimin içinde yüzlerce kuş, sarılıp hayallerine uç hadi uç. Teldeki güvercin, yalıdaki çapkın, kaldırımda baygın, sana da günaydın. Şarkıdaki serçe, camdaki teyze, uykusuz aşık, sana da günaydın.